हेलो, नमस्ते, प्रणाम, सत श्री अकाल, all the aspirant, welcome back in my YouTube channel. ये हमारा लेक्चर फोर है और अब तक हमने लेक्चर तीन को अच्छी तरीके से देख चुके हैं, किस तरीके से हम spectrum book को इन जस्ट सिक्सटी पेजेस में फिनिश कर रहे हैं विद पीवाईक्यू 2013 से लेके 2023 तक कर रहे हैं। और इसमें हमारा ये पीडीएफ आपको इस फॉर्मेट में मिल रहा है जो कि आपका हैंड रिटन नोट्स है प्लस आपका आप विद मैप विद पिक्चर। और इसकी एक खास बात ये भी है कि इसमें हमने पीवाईक्यू जो लगाए हुए हैं, ओल्ड ईयर के भी पीवाईक्यू हैं और आपके कुछ प्रेडिक्टेबल क्वेश्चंस भी हैं कि ये प्रेडिक्ट किए गए कि पॉसिबल है यहाँ से क्वेश्चंस आपका बन सकता है। सो प्लीज इस वीडियो को देखने से पहले आप इसकी पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थर्ड को जरूर देख लें, ओके। और उससे उसके बाद हमारे इस यूट्यूब चैनल पर करंट अफेयर भी चल रहा है जो डायरेक्ट हिट करेगा आपके क्वेश्चनों को, और इसमें इतना भसड़ नहीं है, पिन टू पिन है आपका। और मैं आपको श्योरिटी देता हूँ आपको इस बात की कि आपका अगर आपने कहीं से भी अपना करंट अफेयर तैयार किया है उसके बाद डेफिनेटली अगर आप इस वीडियो को देखेंगे तो एक बार thanks बोलेंगे। रीजन है क्योंकि बहुत सी रिसर्च करने के बाद इसको बनाया गया है, ऐसे ही नहीं आपको दे दिया गया ये करंट अफेयर है। आप इसका पार्ट वन वीडियो जाके देखेंगे जो लगभग पाँच से छः घंटे का है। इसी तरीके से पार्ट टू है इसका, और नवंबर दिसंबर का करंट अफेयर आपको मिल ही जाएगा। जनवरी फरवरी का करंट फरवरी का भी करंट अफेयर अपलोड हो चुका है अब तक, ठीक है। सो, ज़्यादा टाइम नहीं बताएंगे, हम स्टार्ट करते हैं। अब तक हमने चैप्टर एट को कंप्लीट फिनिश कर लिया था, ओके। सो नाउ अब हम देखते हैं हमारे पास है general survey of the reform movement and their leaders. तो इसमें से सबसे पहले नाम आता है राजा राम मोहन राय का, तो उनके बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद उनका क्वेश्चंस लगाएंगे। सो देखते हैं क्या है। फर्स्ट ऑफ ऑल थोड़ा सा मैं इसे बड़ा कर लेता हूँ क्योंकि तब आपको समझ में आएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं राजा राम मोहन राय के ज्ञान के बारे में। तो देखिए इनको Sanskrit, Persian, Arabian, English, French, Latin, Greek and Hebrew, it's it's type की उनको लैंग्वेज आती थी और इनको फादर ऑफ इंडियन रेनेसांस बोला जाता है। ये पॉइंट थोड़ा सा आपको याद रखना है। रेनेसांस का मतलब होता है पुनर्जन्म, और ये मेकर थे मॉडर्न इंडिया के, the maker of modern India, pioneer हैं ये किसके, इंडियन जर्नलिज्म के। अच्छा, उनके कुछ वो चाहते क्या थे, ही वांट क्या चाहते थे वो, जैसे ये पॉइंट थोड़ी सी आपको याद रखना है और डेफिनेटली आपका क्वेश्चन निकल आएगा। जैसे टू प्योरिटी हिंदुज्म प्रीच, मतलब वो ये चाहते थे कि हिंदू में प्योरिटी हो, और preach monotheism on the basis of two pillar Upanishad and Vedas. तो जो मोनोथिज्म है वो किस बेसिस पे होना चाहिए, उपनिषद और वेदास। आइडोलेट्री यानी मूर्ति पूजा को उन्होंने बिल्कुल बैन कर रखा था, मतलब उनका कहना था मूर्ति पूजा नहीं करनी चाहिए और सती प्रथा जो है उसका अंत होना चाहिए। उसके बाद न्यू रिलीजियस स्टेबलाइज, वो नया धर्म नहीं स्टेबलाइज करना चाहते थे। उसके बाद है हमारे पास फॉलो प्रिंसिपल ऑफ रैशनलिज्म, वो रैशनलिज्म का प्रिंसिपल फॉलो करते थे। ओके, अच्छा ये कुछ पॉइंट थे उनके, इनमें से आपको जरूर देखना है। नोट वाले पे मैंने लगा लिया, जैसे मूर्ति पूजा, और वो कोई अपना धर्म नहीं स्टेबलाइज करना चाहते थे। नेक्स्ट फिर हम आगे चलते हैं। उसके बाद वो बिलीव करते थे फेथ इन मोनोथिज्म। मोनोथिज्म का मतलब है जैसे हम बोलते हैं कोई चीज पॉलिथिज्म में नहीं है, मोनोथिज्म में है। ओके, तो थोड़ा सा अगर मैं फिर उसके बाद ही रोट ए गिफ्ट मोनोथिस्ट उन्होंने लिखा था 1809 में। आत्मीय सभा ये 1814 में बनाई उन्होंने। डेविड हैरे के सपोर्ट से उन्होंने हिंदू कॉलेज खोला 1817 में। उसके बाद एंटी सती स्ट्रगल 1818 में, वेदांता कॉलेज 1825 में और ब्रह्मो सभा 1828 में, जो बाद में बदलकर क्या हो गई थी आपकी ब्रह्मो समाज। ओके, अच्छा अब आपसे ये पूछेगा कैसे, मैं थोड़ा सा आपको उसके बाद थोड़ा सा और देख लेते हैं। 8 नंबर पे उन्होंने बोला था कि गवर्नमेंट रेगुलेट प्रैक्टिस सती, यानी कि जो अ, मतलब उस, उन्होंने ये बोला था कि गवर्नमेंट रेगुलेशंस लाए कि जो अगर कहीं भी सती, सती का मतलब होता है अगर उसका आदमी खत्म हो गया उसके साथ उस वुमेन को जला देना, है ना, उसको बोलते हैं हम सती प्रथा। तो 1829 में इसको क्राइम माना जाए, ये ब्रह्मो समाज ने बोला था। पॉलिथिज्म की वो मना करते थे, ये बात आपको याद रखनी है। किसकी बात करते थे वो? मोनोथिज्म की, ठीक है। अच्छा, डिस्कार्डेड डिवाइन अवतार, और वो कहते थे कि कोई द्वारा मतलब भगवान रूप नहीं लेते हैं। उसके बाद वो क्रिटिसाइज करते थे किसका? कास्ट सिस्टम का, ओके, और आइडल वर्शिप यानी कि मूर्ति पूजा को भी मना करते थे, और एबोलिशन ऑफ टैक्स यानी कि टैक्स का अंत हो, ये भी मांग की थी उन्होंने, और separation of the executive from the judiciary. फिर अब यहाँ पे आप आ जाइएगा, ये आप मुझे बताएंगे कौन से आर्टिकल के अंतर्गत आता है, और इसका लास्ट पीवाईक्यू बन चुका है separation of the executive from the judiciary. अब आपसे अगर स्पेक्ट, अगर आपसे हिस्ट्री में क्वेश्चंस बनेगा तो आपसे ये पूछ लिया जाएगा कि एग्जीक्यूटिव से, एग्जीक्यूटिव को जुडिशरी से सेपरेट करने का प्रावधान की मांग भी किसके द्वारा की गई, और आपको ऑप्शन दे दिए जाएंगे। देखिए मैं आपको बता दूं, जैसे ईश्वरचंद्र विद्यासागर, फिर आपको दे दिया जाएंगे राजा, राजा राम मोहन राय, थर्ड फोर्थ आपको दे दिया जाएगा राधाकांत देव, और उसके बाद एक और लाला लाजपत राय, है ना। इस तरीके से क्वेश्चन उठाए जाते हैं। थीम पे क्वेश्चन हमेशा रिपीट होते हैं। एवरी एस्पिरेंट अगर सीरियस एस्पिरेंट है और उसने पीवाईक्यू देखे तो मैं डेफिनेटली बता रहा हूं कि मेरी बात में कितनी सत्यता है उनको पता होगा कि theme basis MCQ always come in a prelims exam. आगे देखते हैं फिर हम, ही support the revolutions of the Nepal and Spanish America. तो उन्होंने जो रेवोल्यूशन चल रहा था नेपाल और स्पेनिश में उनको सपोर्ट किया था। अच्छा, उसके बाद हम बात करते हैं उनके कुछ एसोसिएशन, एसोसिएट भी थे। एसोसिएट का मतलब होता है सहायक, जैसे डेविड हैरे है, अलेक्जेंडर डफ है, देवेंद्रनाथ टैगोर है, पी के टैगोर है, चंद्र शेखर देव है, उसके बाद तारा चंद्र चक्रवर्ती है, ये सब इनके एसोसिएट थे यूपीएससी में। फिर क्वेश्चन घूमेगा, क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा आपसे कि ब्रह्म समाज के एसोसिएट मेंबर कौन से थे? आपका ऑप्शन दे दिया डेविड, फर्स्ट दे दिया आपका ऑप्शन डेविड हारे, दूसरा आपका दे दिया अलेक्जेंडर डफ, तीसरा दे दिया आपका देवेंद्र टैगोर और फोर्थ आपका दे दिया रविन्द्रनाथ टैगोर। ठीक है, यू आर कंफ्यूज, ये थे या नहीं थे, तो ये लाइन आपको थोड़ी सी याद रखनी है। यही यूपीएससी की खास बात होती है कि हमें पॉइंट बड़ा समझ के चलने होते हैं, ये नहीं होता है कि हमने ऊपर से पढ़ लिया। पॉइंट थोड़े से आपको समझने होंगे किस तरीके से क्वेश्चंस बनता है। तो देखिए ये वाली लाइन भी आपको याद रखनी है, इसमें आपके जो भी उनके एसोसिएट थे। ठीक है, अब सीधी सी बात है, अगर कोई व्यक्ति अच्छा काम करेगा तो उसके अपोज में कोई ना कोई तो आएगा। यस, उस टाइम आए थे राजा राधाकांत देव, हु ऑर्गेनाइज द धर्म सभा। उन्होंने ऑर्गेनाइज की थी धर्म सभा को, जो काउंटर कर रही थी किसको, ब्रह्म समाज को। यही पॉइंट हमारे लिए समझने के लिए है कि अगर कोई राजा होता है, या जैसे अभी हम पीएम की बात करें तो उसके विपक्ष में कोई ना कोई होता है, इसी तरीके से उस टाइम थे राजा राधाकांत देव, जिन्होंने ब्रह्म समाज की क्या की थी, आपकी आलोचना की थी, और उन्होंने उसी को काउंटर करने के लिए धर्म सभा बनाई। ठीक है, अच्छा अब देखिए आपके लिए यहाँ से एक एमसीक्यू और बनेगा, उसको मैं थोड़ा सा बताता हूँ कैसे क्वेश्चंस बनेगा इन अ फ्यूचर अगर बना तो। आपसे क्वेश्चन ये लाइन बाय लाइन पूछ लिया जाएगा, विच वाज अर्लियर, है ना, इनमें से कौन सा पहले हुआ था। जैसे आपको दे दिया गया आत्मीय सभा, फिर आपको दे दिया गया डेविड जो हिंदू कॉलेज, उसके बाद एंटी सती स्ट्रगल और वेदांता कॉलेज। तो ये मैंने यहाँ पे ना आपको इस तरीके से ईयर वाइज लिखा है, तो ईयर वाइज आपको जरूर लिखना है। आत्मीय सभा 1814 में और हिंदू कॉलेज 1817 में, एंटी सती स्ट्रगल 1818 में और वेदांता कॉलेज 1825 में, और लास्ट में आपकी 1828 में ब्रह्म समाज, ब्रह्म समाज। और जो लास्ट में था आपका प्रैक्टिस सती, जो सती जो उसको क्राइम घोषित कर दिया गया 1829 में। तो ये थोड़ी सी डेट आप याद रखेंगे, ओके। अच्छा, मैंने यहाँ पे साइड में भी लिख दिया था, जो आप देखना चाहेंगे कि इनका अपोज जो था वो किसके द्वारा किया गया, राजा राधाकांत के द्वारा, और उन्होंने बनाई क्या थी, धर्म सभा, जो काउंटर कर रही थी किसको, ब्रह्म समाज को। चलिए अब हम देखते हैं अपना एमसीक्यू, और एमसीक्यू को लगाने से पहले मैं आपको बता दूं ये आपका 2012 का है। हालांकि इसको लिखने का मेरा सीधा-सीधा यही इंटेंशन था 2012 का, हालांकि हम 13 तक लगा रहे हैं, बट इसको लिखने का एक मतलब था कि इसका क्वेश्चन देखिए पिछले अगर हम लास्ट देखें तो आपके 10-12 साल में रिपीट नहीं हुआ है, पॉसिबिलिटी है कि इसके क्वेश्चन आने के चांस हैं। तो इसमें से आपको एसोसिएट इनके जरूर देख लेने हैं, जो उनके उस टाइम कौन-कौन एसोसिएट थे, उसको काउंटर करने के लिए कौन बनाएगी। उसके बाद इनके ईयर वाइज थोड़ा सा आप देख लेंगे, क्लियर कट है, इस पे क्वेश्चन तो आ चुका है, है ना। तो चलिए देखते हैं क्या है, इधर साइड से क्वेश्चन आ चुका। यही खास बात होती है हमारे पढ़ने के तरीके में, किस तरीके से हम पढ़ रहे हैं। देखिए theme based question always repeated in a UPSC. So यहाँ से तो क्वेश्चन आ चुका है, यहाँ से क्वेश्चन नहीं आया अभी, यहाँ से क्वेश्चन नहीं आया, है ना। तो कुल मिला के ये अगर हम कहना चाहेंगे लेफ्ट राइट और, और अप डाउन हमको देखना होता है। सो इसमें देखेंगे हम क्या है हमारे पास।
इसलिए इस क्वेश्चन को मैंने उठाया। It oppose the idolatry. Idolatry का मतलब होता है जो आपकी जिस तरीके से हम कहते हैं कि मूर्ति पूजा करनी है हमें, है ना, तो उसके लिए इन्होंने बोला था कि भाई उन्होंने इसका अपोज किया था कि भाई मूर्ति पूजा आपको नहीं करनी चाहिए। It deny the need for the priestly classes for the interpreting that religious text. तो कुल मिला के जैसे आप कह सकते हो शादी विवाह या जो भी रिलीजियस टेक्स्ट होते हैं उसमें उन्होंने बोला था कि प्रिस्टली क्लास जो होती है, मतलब जिसको हम ब्राह्मण कहते हैं, उस क्लास को इंटरप्रेट नहीं करना चाहिए। यस, इट्स ए राइट बात। उसके बाद देखते हैं हम third, it popularise the doctrine that the Vedas are infallible. तो देखिए यहाँ पे उन्होंने ये बोला था, पॉपुलराइज किया था कि जो वेदास आपका जो डॉक्ट्राइन है उसका वो इनफेविल इनफेविलेबल है। इनफेविलेबल का मतलब होता है अचूक, मतलब वही उसका, अगर हम कहना चाहें कि किसी भी बात का हमारे पास अगर कोई प्रमाणिक तौर है तो वही है। बट ब्रह्मो समाज हमेशा ये चाहती थी, यानी कि Brahmo Samaj spread the religious treasures and teaching of Vedas, but वो नेवर क्लेम करती थी इस बात का कि Vedas are infallible. Okay, so यहाँ पर अगर हम निकालने की कोशिश करेंगे तो हमें देखिए ये पहला वाला तो ठीक है, यहीं से हमारा निकल रहा था। यहाँ पे देखिए आइडोलेट्री साफ साफ लिखा हुआ था, मैंने वही आपसे कह रहा हूँ। उसके बाद है it deny the need for the priestly class for interpreting religious text, है ना। तो ये सीधी सीधी सी बात थी कि वो फॉलो प्रिंसिपल रैशनलिज्म की बात करते थे, तो उसमें सारी चीजें आती थी, है ना। अच्छा, इनफेविलेबल की बात की अगर हम बात करें तो उन्होंने कभी भी इसको नहीं बोला कि वेदास का होना चाहिए, बट हाँ वो ये चाहते थे, ब्रह्म समाज ऑलवेज यही चाहती थी कि जो रिलीजियस टीचर और टीचिंग है वो तो वेदास के थ्रू फैलनी चाहिए, लेकिन उन्होंने वेदास को कह सकते हैं आप सर्व गुण संपन्न बना, ऐसा कुछ नहीं था। तो यहाँ पे हम देखेंगे थर्ड वाला हमारा गलत हो जाता है, इलिमिनेट टेक्निक तो चलती थी वही पड़ी है 2023 के बाद बिल्कुल भी खत्म हो गई। ओके, सो यहाँ पे वन वाला ठीक है हमारा और टू भी ठीक है, तो आंसर हमारे पास क्या हो जाएगा वन एंड टू। क्लियर कट है। चलिए आगे नेक्स्ट फिर हम देखते हैं, अब हमारे पास आते हैं देवेंद्रनाथ टैगोर। देवेंद्रनाथ टैगोर की बात करते हैं तो ये आपके इन्होंने ब्रह्म समाज को ज्वाइन किया था 1842 में। थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ और आपको क्लियर होगा। ओके, सो अब क्या होता है, इन्होंने बनाई तत्वबोधिनी सभा। अब तत्वबोधिनी सभा क्या थी, अब देखिए यहाँ तक तो क्वेश्चन बन चुका है तत्वबोधिनी सभा तक। अब ये तत्वबोधिनी सभा क्या थी उसको थोड़ा सा हम पढ़ लेते हैं। सो उसके बारे में बता देता हूँ। डिवोटेड टू दी, ये थोड़ा सा आपका इधर होगा, ये इसका है तत्वबोधिनी सभा का, devoted to the systematic study of India's past as a rational outlook to the propagations of Ram Mohan ideas. तो कुल मिला के ये थी कि ये डिवोटेड थी सिस्टमेटिक स्टडी को लेके, जो भारत की पास्ट थी है ना उसको लेके, और ये प्रोपोगेट करना चाहती थी राम मोहन आइडिया को, उसको बोला गया तत्वबोधिनी सभा। हो सकता है आपसे ये वाला क्वेश्चन पूछे कि डिवोटेड, इस तरीके से क्वेश्चन बन जाए आपका, devoted to the systematic study of India's past a rational outlook To the propagation of the Ram Mohan idea. अब आपका हो यहाँ पे ब्रह्म समाज पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन हो आपका राधाकांत देव ने जो बनाई थी धर्म सभा, ठीक है। तीसरा ऑप्शन आपके पास हो फॉर एग्जांपल तत्वबोधिनी, और चौथा आपके पास हो फॉर एग्जांपल अगर हम कहें तो ब्रह्मो समाज ऑफ इंडिया। इस तरीके से चार क्वेश्चन बन जाए तो आपको पता होना चाहिए कि राम मोहन आइडिया को प्रोपोगेट करने के लिए और इंडिया की जो स्टडी है वो सिस्टमेटिक वे से, है ना, एज आ रैशनल आउटलुक के थ्रू वो काम कर रही थी कौन, तत्वबोधिनी सभा। ये पॉइंट थोड़ा सा आपको याद रखना है, ओके। अच्छा, अब इनके कुछ एसोसिएट थे या क्यों नहीं होंगे देवेंद्रनाथ टैगोर के। अच्छा, देवेंद्रनाथ टैगोर कौन थे ये तो आपको पता ही होगा, रविन्द्रनाथ टैगोर के फादर थे। तो ये ईश्वरचंद्र विद्यासागर, अश्विनी कुमार दत्ता और डेरोजी है, ये सब क्या थे, एसोसिएट थे। देखिए ये पॉइंट हमें एसोसिएट वाले क्वेश्चन अब तक नहीं बने हैं, बट पॉसिबिलिटी है कि क्वेश्चन बनेगा जरूर। अच्छा, आगे टैगोर का जो वर्क था क्या था, वो Hinduism the Brahmo Samaj was reformist movement, यानी कि वो ये चाहते थे कि जो हिंदुज्म है ब्रह्म समाज का वो एज अ रिफॉर्मिस्ट मूवमेंट की तरह काम करे, और उन्होंने अपोज किया था किसका, क्रिश्चियन मिशनरी का, जो कन्वर्ट कर रहे थे हिंदुओं को क्रिश्चियन में, ओके। अच्छा चलिए अब हम आगे चलते हैं। फिर इसी क्रम में हमें आगे मिल जाते हैं Keshav Chandra Sen. It's very important for us. So इसका क्वेश्चन स्पेक्ट्रम में नहीं था, मैं आपको क्लियर कट पहले ही कर दे रहा हूँ, बट हाँ अगर आपने इनको अच्छी तरीके से पढ़ा था तो डेफिनेटली आप इसको सॉल्व कर पाते। सो, देखते हैं इन्होंने अपनी ब्रांच खोली थी कहाँ पे, यूनाइटेड प्रोविंसेस, जैसे आज का यूपी जो है, पंजाब, बॉम्बे, मद्रास, क्लियर कट है। केशव चंद्र सेन की अगर हम बात करें तो इनको एक्चुअली में उस टाइम आचार्य जो बनाया गया वो किसके द्वारा बनाया गया, देवेंद्रनाथ टैगोर के द्वारा। भाई सीधी सी बात है, पहले आपके राजा राम मोहन राय, उसके बाद देवेंद्रनाथ टैगोर जिन्होंने तत्वबोधिनी सभा की स्टेबलाइज किया, उसके बाद फिर कौन आए, केशव चंद्र सेन, ठीक। उनके उन्होंने क्या सपोर्ट किया था, इंटरकास्ट मैरिज, ये बात मैं अभी आपको बताऊंगा, and teaching of all religion. उनका कहना ये था कि अंतरजातीय विवाह हो, इंटरकास्ट का मतलब है फॉर एग्जांपल अगर मैं राजपूत हूँ तो मेरी शादी यादव लड़की से हो, यादव लड़की है तो उसकी शादी ब्राह्मण लड़के से हो, ब्राह्मण लड़की है तो उसकी शादी जो है आपकी जाटव समाज से हो। तो वो ये चाहते थे कि इंटरकास्ट शादी होगी तो कास्टलिज्म हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। और उसके बाद केशव चंद्र सेन ये भी चाहते थे कि जितने भी धर्म है सबको टीचिंग दी जाए। अच्छा, ये बात जो थी वो देवेंद्रनाथ टैगोर को पसंद नहीं थी, क्लियर कट है, इसलिए इनमें विवाद हुआ। उस विवाद के बाद बाद कौन कौन सी संस्थाएं बनी उनको भी हमने यहाँ पे क्लियर करेंगे। So Debendranath Tagore didn't like Sen, Sen का मतलब है Keshav Chandra Sen idea, as like जैसे वो क्या चाहते थे Keshav Chandra Sen, inclusion of teaching और रिलीजन्स, ओके। उसके बाद है फिर आपके पास cosmopolitanisation and intercaste marriage, okay, कि सभी धर्म के लोग एक साथ बैठ के पढ़े, इंटरकास्ट मैरिज भी हो। और कॉस्मोपॉलिटाइजेशन का मतलब था विश्वव्यापी, विश्व व्यापीकरण, है ना, ये सारी चीज चाहते थे। अच्छा, उसके बाद हम बात करते हैं, अब देखिए थोड़े से इनके जब इनमें अब क्या होगा, अब ये बात भाई देवेंद्रनाथ टैगोर को ये पसंद नहीं थी, वो उनके आइडिया को पसंद नहीं करते थे, तो आपसे हो सकता है ये क्रैकिंग बन जाए थोड़ी सी, तो ये जरूर याद रखना है कि इनमें आपस में क्रैकिंग क्यों हुई। तो देवेंद्रनाथ टैगोर जो थे वो सेन की कौन कौन सी आइडिया नहीं पसंद करते थे, ये बात आपको थोड़ी सी देखनी है कि सभी का, सभी धर्मों का जो समावेशन है उनमें उनकी टीचिंग की जाए, है ना, विश्वव्यापी व्यापीकरण हो और इंटरकास्ट मैरिज हो, ये सब चीजें देवेंद्रनाथ टैगोर को पसंद नहीं थी, इसलिए उनमें एक क्रैकिंग हुई। उसी क्रैकिंग की वजह से हिज फॉलोअर्स यानी केशव चंद्र सेन और उनके जो फॉलोअर थे उन्होंने बनाई Brahmo Samaj of India. Clear cut है। तो ब्रह्म समाज उस टाइम किसने बनाई? राजा राम मोहन राय ने। बट अगर बाद में इंडिया जुड़ गया तो वो बनाई किसने? आपके केशव चंद्र सेन और उनके फॉलोअर्स ने। अच्छा, आगे क्या होता है फिर कहानी? अब सीधी सी बात है, जब पूरी भारत की उनने बना ली तो कुछ तो बच गई होगी, आधी बची, तो आधी भाई किनको मिल गई? देवेंद्रनाथ टैगोर को। तो देवेंद्रनाथ टैगोर ने बनाई आदि ब्रह्म समाज। क्लियर कट है। अच्छा, अब क्या होता है, और जो फॉलोअर थे केशव के, उन्होंने फिर क्या बनाई? देखिए, अगर केशव चंद्र सेन और उनके फॉलोअर्स मिल जाए तो वो बना देंगे आपकी Brahmo Samaj of India. But Debendranath Tagore के पास क्या बचेगी वो उस टाइम, जब पूरी उन्होंने बना दी पूरे भारत में तो आदि ब्रह्म समाज बचेगी। अच्छा, अब फॉलोअर खाली ओनली फॉलोअर केशव, यानी केशव चंद्र सेन के only follower, not a Keshav Chandra Sen, उन्होंने बनाई साधारण ब्रह्म समाज, जिनमें कौन कौन थे? आज ये बनाने वाले आपके आनंद मोहन बोस थे, शिवचंद्र देव थे और उमेश चंद्र दत्ता। ये पॉइंट थोड़े से आपको याद रखने होते हैं, हो सकता है आपसे पूछ ले कि ब्रह्म समाज ऑफ इंडिया या ब्रह्म समाज, आदि ब्रह्म समाज, साधारण ब्रह्म समाज, है ना, ये चारों ही अलग हैं और चारों ही डिफरेंट लोगों ने बनाई हैं। ओके, तो ये आपको एक बार याद रखनी है। अच्छा, उसके बाद हम बात करते हैं दयाल सिंह कॉलेज खोला गया लाहौर में, वो भी किसके द्वारा? दयाल सिंह के द्वारा, दयाल सिंह ट्रस्ट के द्वारा, उसमें केशव चंद्र सेन का रोल था। अच्छा, अब हम एक एमसीक्यू देखेंगे। देखिए ये एमसीक्यू मैं बता दूं आपको, आ, काफी मैंने इसको देखा, बट ये ये क्वेश्चन आपका जो है नहीं बनेगा। यही यूपीएससी की खास बात होती है कि कभी-कभार वो क्वेश्चंस इस तरीके के देता है जो क्वेश्चंस आपके आउट ऑफ बुक चले जाते हैं। तो ये आउट ऑफ बुक था, इसका स्पेक्ट्रम से कोई लेना देना नहीं था, बट हाँ आप सेंस लगा के इसको कर सकते थे। तो सेंस लगा के हम कैसे करते उसी के रिगार्डिंग थोड़ा सा देखेंगे। सबसे पहले मिलता है हमें क्या है, कंसिडर द फॉलोइंग, ये 2016 का क्वेश्चन है, कलकत्ता यूनिटेरियन कमेटी, नहीं पता भाई ये किसकी थी। उसके बाद मिलता है हमें tabernacle of the new dispensation, और लास्ट मिलता है हमें Indian reform association. Clear cut है। अच्छा, अब कहना क्या चाह रहे हैं भैया, ये ये कहना चाह रहे हैं कि Keshav Chandra Sen is a associated, ये एसोसिएटेड थे ना कि इन्होंने बनाई थी। तो मैं आपसे वही कह रहा था, अब तक एसोसिएट पे अगर क्वेश्चन बना तो वो कमेटियों पे बनाए, मेंबर पे नहीं बनाए। तो अभी जैसे हमने देखा था राजा राम मोहन राय के एसोसिएट कौन थे, तो हो सकता है पॉसिबिलिटी है क्वेश्चन बनने के चांस हैं with the stabilise of the which of the above. तो केशव चंद्र सेन इनमें से किससे एसोसिएट थे? तो देखिए एक बात तो मैं आपको बताऊंगा कि जितने भी रिफॉर्मर हुए वो देखिए अब चैप्टर ही हमारा रिफॉर्म में चल रहा है, तो यहाँ से एक बात तो आपकी निकल के आएगी कि इंडियन रिफॉर्म एसोसिएशन, यहाँ तक तो केशव चंद्र सेन जो है वो रिलेटेड रहेंगे जरूर, है ना। तो थर्ड वाला ये देखिए आप तीन थर्ड वाले में डेफिनेटली तीनों में ही सही है, क्लियर कट हो गया। अब ये सेंस कैसे लगाया भाई, ये सेंस हमने ऐसे लगाया कि हम चैप्टर ही पढ़ रहे हैं ऐसा और ये सब उसी के पार्ट है, तो ये रिफॉर्म की तो बात करेंगे ही भाई, है ना। अच्छा आगे चलते हैं फिर हम, ठीक है साहब। अब हमको एक और देखना है, फिर हमें मिलता है टेबरनकल ऑफ न्यू डिस्पेंशन। अब भाई ये वाला अगर वर्ड आपको नहीं पता और अगर ये वर्ड आपको पता होता तो डेफिनेटली आप इसे सही कर लेते। अब टेबरनाकल का मतलब होता है जैसे पूजा के लिए कोई स्थान। अब ये हिंदी में अगर आप इसको देख रहे होते तो डेफिनेटली आपको थोड़ा सा समझ में आता। और डिस्पेंशन का मतलब होता है विशेष अनुमति। अब समझना, पहले अगर आप इन वर्डों को तोड़ोगे, क्योंकि ये क्वेश्चन बिना तोड़े आप इसे नहीं सॉल्व कर सकते। टेबरनकल ऑफ न्यू डिस्पेंशन, तो टेबरनकल का मतलब हो गया पूजा का कोई स्थान और उसके लिए विशेष अनुमति देना। तो ये भी तो रिफॉर्म के अंतर्गत काउंट होगा डियर, किसके अंतर्गत काउंट होगा ये? रिफॉर्म के अंतर्गत। ओके, अच्छा जब ये रिफॉर्म के अंतर्गत काउंट होगा तो ये इसका मतलब दूसरा भी सही है हमारा। अच्छा अब हम आ जाते हैं, अभी टिक नहीं लगाएंगे, कलकत्ता यूनिटेरियन कमेटी। अब भाई ये तो बिल्कुल आउट ऑफ चला गया। इन दोनों का अर्थ निकालने से तो हमारी समझ में आ रहा था कि ये दोनों ही रिफॉर्म की बात कर रहे हैं, पर कलकत्ता यूनिटेरियन कमेटी जो थी वो स्टेबलाइज की गई थी राजा राम मोहन राय के द्वारा। अब ये पॉइंट थोड़ा सा आप याद रखेंगे और इस पॉइंट को याद रखने से हो सकता है इन फ्यूचर आपका आपका क्वेश्चन रिपीट हो तो आप कर पाएंगे। तो उसका मतलब पहला वाला गलत है, आंसर हो जाएगा हमारे पास टू एंड थ्री। क्लियर कट है। इस तरीके से इस क्वेश्चन को निकाल सकते थे, अदरवाइज कोई हमारे पास चांस नहीं था इस क्वेश्चन को निकालने के लिए, क्योंकि यहाँ पर स्पेक्ट्रम काम करना बंद कर रही थी। चलिए फिर हम आ जाते हैं प्रार्थना समाज। सो प्रार्थना समाज की बात करेंगे, ये बॉम्बे में था। प्रार्थना समाज हमारा बॉम्बे में था और आत्माराम पांडुरंग इसके फाउंडर थे और कुछ और भी मेंबर थे इसमें, जैसे एम जी रानाडे है, आर जी भंडारकर है, एन जी चंद्रवरकर हैं, धोंडो केशव कर्वे हैं, विष्णु शास्त्री हैं। ये सब रिलेटेड थे किससे? प्रार्थना समाज से। और कहाँ पे स्टेबलाइज हुआ था? बॉम्बे में। अच्छा, विडो होम एसोसिएशन और विडो रीमैरिज मूवमेंट ये चलाया गया था, देखिए कर्वे रानाडे के द्वारा। अब ये पॉइंट थोड़ा सा हमें याद है, देखिए ये तो मैं आपको पहले ही पढ़ा चुका हूँ, विडो होम एसोसिएशन जो एसोसिएशन था वो किसके द्वारा चलाया गया, और विडो रीमैरिज एक्ट ये रानाडे के द्वारा। तो ये पॉइंट थोड़े से आपको याद रखने हैं। चलिए आगे बात करते हैं। अच्छा ये फंक्शन क्या थे इसके? ये प्रार्थना समाज जो था वो अटैच्ड था किससे? भक्ति मूवमेंट से। चार पॉइंट थे इसके, चार सोशल एजेंडा थे। क्या क्या थे?
डिसअप्रूवल ऑफ कास्ट सिस्टम। तो कुल मिला के ये है, प्रार्थना समाज ये चाहता था हाथ जोड़ के कि भाई आप कास्ट सिस्टम को डिसअप्रूवल कर दीजिएगा, मतलब उसको परमिशन ना दीजिएगा। और वुमेन्स एजुकेशन की बात करिएगा, विडो रीमैरिज की बात करिएगा, और रेजिंग एज ऑफ मैरिज, यानी कि जो, अ, मैरिज की जो एज है उसको आप थोड़ा सा रेज कीजिएगा, मतलब बढ़ाइएगा, 14-15 ना होके 18-21 जो भी है, तो उसमें एज का जिक्र नहीं था। अब ये सारे रिफॉर्म बढ़े हैं यार, कुछ भी ऐसा नहीं है हमारे पास पढ़ने के लिए, कॉमन सी बात है, हम यहाँ पे समझ पा रहे होंगे, है ना, क्या क्या है क्या क्या नहीं है, भाई जो भी रिफॉर्म बनने वो सब इसी के लिए चल रहे हैं। आगे आता है फिर हमारे पास यंग बंगाल मूवमेंट, जिसको हेनरी विवियन डेरोजियो भी बोला जाता है, इसके फाउंडर थे, वही फाउंडर थे इसके, और इसको किसी ने सपोर्ट नहीं किया था, नो सपोर्ट एनीबॉडी। अब हो सकता है आपसे पूछे कि ऐसा कौन सा रिफॉर्म था जिसको किसी का सपोर्ट नहीं मिला था, तो वो था आपका यंग बंगाल मूवमेंट, ठीक है। अच्छा, फंक्शन की बात करें तो ये, अ, फंक्शन में थोड़ा सा आप बस इतना समझ लीजिए कि डेरोजियो जो थे वो फर्स्ट नेशनल पोएट थे ऑफ मॉडर्न इंडिया के। चलिए एक क्वेश्चन हम छोड़ के आ रहे थे लास्ट में, इस क्वेश्चन को हम यहाँ पे पक्का हिट कर देंगे। सो देखते हैं क्या है हमारे पास वो क्वेश्चन। ये क्वेश्चन है ईश्वर चंद्र विद्यासागर। ईश्वर चंद्र विद्यासागर की बात करें तो इनके आइडिया जो थे वो किससे मिलते थे, तो blend of Indian and western thought, यानी भारतीय और, अ, पश्चिम, यानी भारतीय और पश्चिमी थॉट का मिक्सअप था ईश्वर चंद्र विद्यासागर का आइडिया। ये प्रिंसिपल थे Sanskrit college for, uh, non ब्राह्मण, ठीक है। अच्छा, आप सॉरी इसको ऐसे कह सकते हैं, अ, कि वो यही चाहते थे ज्यादातर, अ, एंटी ब्राह्मण उन्होंने जो ऑर्गेनाइजेशन चलाए थे और ऑर्गेनाइज किया उन्होंने 35 स्कूल, अ, करके, और फाउंडर थे वो किसके, बैंथूम कॉलेज के, जिसको जो सपोर्ट करता था विडो रीमैरिज को। क्लियर कट है, डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से उठा हुआ है, कुछ नहीं करना है, ये अपने स्पेक्ट्रम में दिया था। देखिए आप क्या है यहाँ पे, वेट या सो क्वेश्चन है हु अमंग द फॉलोइंग, देखिए एब्स्ट्रैक्ट word is very important. UPSC की यही खास बात है जो क्वेश्चनों को बार बार लगाता है, और ये ना ये सब ये जो चल रहा है कि यूट्यूब पे यार यहाँ से उठा के पढ़ लिया, वहाँ से उठा के पढ़ लिया, चार चार पाँच पाँच छह छह घंटे दस दस घंटे दिए जा रहे हैं यार, मजाक नहीं है यार, ओनली सिंपल वे है, वन वे है, अच्छी तरीके से पढ़िएगा, ईजी पढ़िएगा, और ऐसी ल-, आपको समझ में आए कि यार चल क्या रहा है कहानी, नहीं प-, पता पड़ता क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, पढ़ते ही जा रहे हैं पढ़ते ही जा रहे हैं, दस दस साल पाँच पाँच साल छह छह साल, सिलेक्शन का कोई ना मान नहीं है ना। सो वो छोड़िएगा सब बात, बट क्या है ना कि जब आप फॉलो करेंगे एक ऐसी अप्रोच को तो डेफिनेटली आपका सिलेक्शन होने के पूरी चांस रहेंगे। थोड़ा मैं सीरियस हो गया, I am sorry. So with the Hindu female schools which later come to be known Bentham female school, तो क्लियर कट है वही, वो कौन है, वही विडो रीमैरिज को सपोर्ट करने वाले ईश्वरचंद्र विद्यासागर। तो वो वही क्लियर बात है कि वो फीमेल स्कूल की भी बात करेंगे, तो यहाँ पे आंसर हो गया हमारे पास ईश्वरचंद्र विद्यासागर, ठीक है। ये 2021 का क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना था, डायरेक्ट क्वेश्चन था। चलिए आगे चलते हैं।
बाल शास्त्री जांभेलकर जो कि फादर ऑफ मराठी जर्नल थे, इन्होंने स्टार्ट किया था। अब ये थोड़ी सी आपको याद रखनी है क्योंकि आगे मैं पूछूँगा आपसे, दर्पण न्यूज़पेपर और दिग्दर्शन, ठीक। अच्छा, इन्होंने फाउंड क्या किया था? बॉम्बे नेटिव जनरल लाइब्रेरी और नेटिव इंप्रूवमेंट सोसाइटी। ये डायरेक्टर थे किसका? कोलंबा ऑब्जर्वेटरी के। अच्छा, अगर हम दिग्दर्शन की बात करें तो ये साइंटिफिक सब्जेक्ट और हिस्ट्री इसमें पढ़ाई जाती थी। ये थोड़ा सा आपको समझना है। सॉरी, स्टार्ट जो किया था इन्होंने दिग्दर्शन, उसमें साइंटिफिक सब्जेक्ट एंड हिस्ट्री की बात थी इनकी। अगर हम बात करें बाल शास्त्री जांभेलकर की, तो ये, अ, फर्स्ट प्रोफेसर थे, अ, हिंदी के एट द एल्फिन, अ, जो एल्फिन कॉलेज था आपका, है ना। अ, और अगर हम, अ, डायरेक्टर की बात करें तो ये कोलवा ऑब्जर्वेटरी के डायरेक्टर थे। तो ये पॉइंट थोड़ा सा आपको याद रखना है कि एक्चुअली में ये कहाँ के, अ, प्रिंसिपल थे और किस तरीके से वो डायरेक्टर बने। चलिए आगे चलते हैं, फिर हमें मिलता है परमहंस, अ, मंडली। इसके फाउंडर थे दादवा पांडुरंग एंड महजी, अ, दुर्गन, दुर्गाराम, ठीक है। अच्छा, आ, अगर इनकी आइडियोलॉजी की बात करें तो ये मानव धर्म सभा की बात करते थे और इनका एम क्या था भाई, देखिए जितने भी रिफॉर्म है ज्यादातर वुमेन और कास्ट के बारे में सोचेंगे, बस इससे ज्यादा कोई कुछ नहीं। तो ब्रेकिंग कास्ट रूल्स, और इनका कहने का मतलब ये था जो, अ, ये परमहंस मंडली में जो भी लोग रखे जाते थे कुकड़ मतलब खाना बनाने वाले, वो most of all lower caste के हुआ करते थे, ठीक है। अच्छा चलिए आगे चलते हैं, फिर हम फिर हमें मिलते हैं ज्योतिराव फूले, सावित्रीबाई फूले। अच्छा, ये इन्होंने, अब देखिए ये थोड़ा सा हमें समझना है क्योंकि इससे एमसीक्यू बना है, इसको हम बहुत अच्छे तरीके से देखते हैं और बनने के चांस भी है एमसीक्यू, थोड़ा सा मैंने बड़ा कर दिया। या सो ज्योतिराव फूले, ज्योतिराव फूले, सावित्रीबाई फूले, और ये फूले जो थे use the symbol of Raja Bali as oppose to the Brahman symbol Ram. कुल मिला के ये है कि ज्योतिराव फूले और सावित्रीबाई फूले ने क्या किया था कि अपना जो सिंबल चुना था वो राजा बलि को, न कि राम को। क्लियर कट है। आगे देखते हैं सत्यशोधक समाज, जिसे हम ट्रुथ सीकिंग सोसाइटी कहते हैं। उसके बाद सत्यशोधक मैरिज, अ, सेरेमनी में ये बोला गया कि भाई आपको एक्सपेंसिव खर्चे नहीं करने हैं, ब्राह्मण प्रीस्ट को नहीं बुलाना है। क्लियर कट है। तो ये देख रहे हैं आप, अगर सत्यशोधक मैरिज सेरेमनी हो रही है तो उसमें आप ज्यादा खर्चे नहीं करेंगे, ब्राह्मण जो पंडित होते हैं जो शादियाँ छाड़ते हैं उनको नहीं बुलाएँगे आप। और सार्वजनिक, सार्वजनिक सत्य धर्म गुलामगिरी, अ, को स्टार्ट किया उन्होंने। ज्योतिबा फूलों को जो महात्मा का टाइटल दिया वो दिया गया विट्ठल राव कृष्ण, अ, जी, अ, वंडेकर, ठीक है। अच्छा, इनकी जो स्कूलिंग की अगर हम बात करें तो स्कूलिंग में क्या सीन था, थोड़ा सा इनको प्रॉब्लम हुई थी, है ना, तो उसी के रिगार्डिंग था कि, अ, इन्होंने, अ, इनको जो हेल्प और इंकरेजमेंट मिला था फ्रॉम द पर्शियन स्कॉलर, कौन थे? गफ्फर बेग मुंशी, ठीक, अ, Gaffar Beg Munshi and British official Liggett साहब, ये दो, दो नाम थोड़े से आप याद रखेंगे, लिजिट साहब, इन दोनों की हेल्प से इनको एडमिशन मिला स्कॉटिश मिशनरी स्कूल्स में। क्लियर कट है किनको? ज्योतिराव फूले को। क्लियर कट। आगे देखते हैं फिर हम।
Savitribai Phule and her husband बोले तो Jyotirao Phule. Native female school Pune में इसकी स्थापना की इन्होंने। Society for promoting education of Madras, clear cut है। और बाल हत्या, बाल हत्या प्रतिबंधक गृह है। अब ये थोड़ा सा पॉइंट याद रखना है आपको, बाल हत्या प्रतिबंधक गृह ये स्टार्ट किया गया किसके द्वारा? ज्योतिराव फूले और सावित्रीबाई फूले के द्वारा। सावित्रीबाई फूले ने कुछ पोइट्री भी लिखी थी, जैसे काव्या फूले है या भावा कस्य सुबोध रत्नाकर, ये दो पोइट्री उनके द्वारा लिखी गई। अच्छा, उनका एम क्या था? एम की बात करें तो ये सोशल सर्विस चाहते थे, spread of education among the women and lower caste people. लड़ाई सिर्फ इसी बात की है भाई, शूद्र और वुमेन को ही तो नीचे समझा जाता था, उन्हीं को तो, उन्हीं के लिए तो ये अपलिफ्ट चल रहा है। अगर उनका अपलिफ्टमेंट हुआ, हो, हो चुका होता तो रिफॉर्मर की कोई आवश्यकता ही नहीं होती, और आवश्यकता नहीं होती तो हिस्ट्री में इस नाम का कोई चैप्टर भी नहीं होता, समझ रहे हैं? अच्छा, आगे ये चाहते क्या थे? सोशल ट्रांसफॉर्मेशन हो, न कि just social, not just social reform. वो सोशल ट्रांसफॉर्मेशन चाहते थे, न कि सोशल रिफॉर्म चाहते थे। और complete abolition of caste system, caste system को वो कंप्लीट एबोलिश करना चाहते थे, और सोशियो इकोनॉमिक इनइक्वलिटी की बात करते थे, इनइक्वलिटी है इसको भी एबोलिश करना। अच्छा, अब देखिए यहाँ पे डायरेक्ट है, सीधा सीधा क्वेश्चन है, कुछ नहीं है। अब देखिए अगर आप ये कहें कि सर ये क्वेश्चन यहाँ से मैच ही नहीं कर रहा, भाई क्वेश्चन मैच नहीं करते हैं, आप यूएससी यूपीएससी वाले हैं, आपके क्वेश्चन मैच कर गए तो, तो हो गया काम। आपके क्वेश्चन मैच नहीं करते हैं, आपके क्वेश्चन जो आते हैं वो आपको सेंस के हिसाब से सॉल्व करने होते हैं। सो क्या है यहाँ पे हमारे पास है सत्य शोधक समाज, जिसको ऑर्गेनाइज किया गया, ठीक है, किसके द्वारा, और इसका ऑर्गेनाइज का मतलब क्या था? तो पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि ज्योतिराव फूले और सावित्रीबाई फूले के द्वारा। अच्छा, अब 2016 का क्वेश्चन है, क्या है? A movement for upliftment of tribal in Bihar. भैया बिहार से तो कोई लेना देना नहीं है इसका। अच्छा, a temple entry movement in Gujarat, ये भी नहीं है भाई। उसके बाद an anti caste movement in a Maharashtra. अब देखिए लोकेशन आपको नहीं पता है, बट आपको इतना पता है कि सत्यशोधक समाज ज्योतिराव फूले के द्वारा स्टार्ट किया गया और ये वुमेन और कास्ट के विरोध में लड़ाई लड़ रहा था। ज्यादा पता हो या ना पता हो तब भी आप इसको सॉल्व कर पाते। अब पीसेंट मूवमेंट इन पंजाब, इसका तो कोई लेना देना नहीं है, तो इसका आंसर हमारे पास क्या हो जाएगा? And anti caste movement है ना महाराष्ट्र। क्लियर कट है। चलिए आगे चलते हैं फिर। अब बहुत इजीली सॉल्व हो रहा है, कुछ नहीं करना पड़ रहा, बस spectrum book भी हमारी खत्म हो रही है, ये टेंशन भी खत्म हो जाएगा कि हमने spectrum book नहीं पढ़ी, ये टेंशन भी खत्म हो जाएगा कि हमने लास्ट पीवाई क्यों नहीं लगाए, ये टेंशन भी खत्म हो जाएगा कि हमने उन पीवाई को अच्छी तरीके से एनालिसिस नहीं किया, और ये टेंशन भी खत्म हो जाएगा कि फ्यूचर में अगर एग्जाम देना है तो स्पेक्ट्रम तैयार है या नहीं तैयार है। क्लियर कट। चलिए आगे चलते हैं फिर। विट्ठल रामजी शिंदे, इन्होंने फाउंड किया था भारतीय अस्पृश्य प्रश्न, ठीक। अच्छा, ये पार्ट थे किसके? सीडीएम के। सीडीएम बोले तो सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट, इसको तो हम आगे पढ़ेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। और इन्होंने प्रार्थना समाज को भी ज्वाइन कर रखा था। अब ये भी क्या चाहते थे भाई, कोई भी बनेगा, विट्ठल रामजी शिंदे हो, ज्योतिराव फूले हो, कुछ भी हो, वो सब यही चाहते थे अनटचेबिलिटी को रिमूव करना, ठीक। ये इन्फ्लुएंस थे किसके द्वारा? तुकाराम, एकनाथ, रामदास के द्वारा। चलिए फिर हम, हम आगे आते हैं, फिर हमें मिलते हैं।
गोपाल हरि देशमुख, जिनको हम लोक लोक हितवादी के नाम से भी जानते हैं, बहुत ही सरल है समझना है। इन्होंने कुछ राइट किए थे, क्या क्या थे, जैसे हिटाचू है, ज्ञान प्रकाश है, इंदु प्रकाश है, लोकहितवादी है, ठीक है। अच्छा, अब अगर हम लोकहितवादी की बात करें तो वो क्या एडवोकेट करते थे, तो ये reorganisation of the Indian society on rational principle and modern and humanistic. तो कुल मिला के ये है कि लोकहितवादी का मतलब ये था कि वो एडवोकेट करना चाहते थे, रीऑर्गेनाइजेशन करना चाहते थे किसका, इंडियन सोसाइटी का, किस बेस पे, on rational principle as a modern and humanistic उस पे, ठीक है, and support social and religious equality, ये भी चाहते थे कौन, गोपाल हरि देशमुख। अब आप ना जब भी इसका एमसीक्यू बने तो एक बात जरूर याद रखेंगे, एक तो वुमेन्स को देखिए, वुमेन्स वाला भी हमने सॉल्व किया था, वुमेन्स, और उसके बाद आपका एक तो वुमेन्स हो गया क्लियर कट, और दूसरा आपका हो जाएगा यहाँ पे कास्ट, और तीसरा आपका हो जाएगा क्या भाई, आ, किसी भी चीज को रिफॉर्म करने के लिए, ये पॉइंट थोड़े से आप याद रखेंगे, ठीक। चलिए आगे फिर हमें मिलते हैं गोपाल गणेश आगरकर, यानी जीजी आगरकर बोला जाता है। ये को फाउंडर थे किसके, new English new English school के, दक्कन स्कूल एजुकेशन सोसाइटी है, या फर्ग्यूसन कॉलेज है, और सुधारक, सुधारक भी किसका है, जीजी आगरकर का। तो ये पॉइंट आ चुका है आपका यूपीएससी में। इन्होंने अच्छा केसरी की बात करें तो इसको लोकमान्य तिलक के द्वारा स्टार्ट किया गया और इसके फर्स्ट एडिटर, एडि, जो एडिटर थे वो थे जीजी आगरकर। तो ये पॉइंट थोड़ा सा याद रखोगे कि लोकमान्य तिलक और जीजी आगरकर ने केसरी को जब स्टार्ट किया था तो उसमें फर्स्ट एडिटर का रोल जो था जीजी आगरकर द्वारा निभाया गया। अच्छा, अब जीजी आगरकर का ये भी सीधी सी बात है क्या, against caste system and untouchability. यार कुछ नहीं है, बस सीधा से समझना होता है कि भाई इसका क्या मतलब है क्या नहीं मतलब है, और कहानी कहाँ की है, ये महाराष्ट्र की है, है ना। तो कुछ भी इसमें इतना टफेस्ट नहीं होता है कि हम बहुत ज्यादा परेशान हो जाएं, है ना। अब सुधारक क्यों चला ये भी देखिए भाई। अब देखो उसको पॉइंट को याद कैसे रखेंगे कि भाई जीजी जब आएंगी, यानी जीजी, थोड़ा सा मैं इंग्लिश मीडियम वाले थोड़ा सा इंटर इंटरनेट बोल देते हैं कि जीजी आएंगी, है ना, जीजी आगरकर। अगर जीजी जीजी आएंगी तो भाई क्या होगा, सुधार होगा, किसमें, मुझ में, तो सुधार करो, ठीक है। तो ये पॉइंट थोड़ा सा आप याद रखेंगे, मैंने ऐसे ही बता दिया आपको। चलिए तो अब देखते हैं यहाँ पे डायरेक्ट क्वेश्चन मिल रहा है हमें, which of the Indian activities was popularly known as the Lokhitwadi. Clear cut है, सिंपल आंसर है। कौन है भाई आपके, गोपाल हरि देशमुख नहीं भाई, और गोपाल कृष्ण गोखले नहीं भाई, और फिर फिरोज शाह मेहता ये भी नहीं, बाल गंगाधर तिलक ये भी नहीं, और ये मैंने क्या गलत लिख दिया क्या, वेट, यहाँ पे हमारे पास गोपाल गणेश आगरकर है कहीं नहीं लिखे, ये थोड़ा सा गलत हो गया, ये थोड़ा सा याद रखेंगे, गोपाल कृष्ण गोखले नहीं है, यहाँ पे आगरकर है, ठीक है, ये थोड़ा सा आप पॉइंट याद रखेंगे। गणेश है वो, ये थोड़ा सा यहाँ पे भाई मिसप्रिंट हो गया है। चलिए कोई नहीं, आगे चलते हैं फिर हम।
The servant, wait, the servant of Indian society, इसके फाउंडर कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले और एम जी रानाडे। और ये किसकी बात कर रहे थे? हित वेदा, हित वेदा की, ठीक है। अच्छा, the servant of Indian society का एम ये था कि भाई क्या करना कि ट्रेन करना नेशनल मिशनरी को, जो कि आपके सर्विस दें किसको, इंडिया को। तो कुल मिला के ये है। अब देखिए कास्ट की बात हो गई और एंटी कास्ट की बात हो गई और वुमेन्स की पोजीशन को सुधारने की बात हो गई। अब बात कहानी कहाँ चलेगी कि भाई जब हम इतना सारा काम कर लेंगे फिर हम अपने लोगों को ट्रेन करेंगे कि भाई अब हमें ब्रिटिश से लड़ना है। भाई सीधी सी बात है, हम एक एक पॉइंट पे काम करेंगे तभी तो हम वहाँ पे खड़े हो पाएंगे। क्लियर कट है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है, मैंने यहाँ भी लिख दिया, यहाँ भी लिख दिया है, society was train national missionaries for the service of the India. Clear cut, क्यों? सर्वेंट ऑफ इंडियन सोसाइटी इसके नाम से सादा सीधा सीधा दिख रहा है, बट आप थोड़ा सा नाम याद रखेंगे, जी के गोखले और एम जी रानाडे। ओके, चलिए अब हम देखते हैं, फिर हमें मिलती है सोशल सर्विस लीग या फिर all India trade union Congress. तो इसके फाउंडर थे नारायण और मल्हार जोशी। इसका क्या एम था? इसका एम था कि हम मास, मास मतलब जो पीपल इंडियन है ना, उनको हम और उनकी जो कंडीशन है उनको हम रीजनेबल तरीके से बेटर बनाएंगे। क्लियर कट, कौन? सोशल सर्विस लीग। तो थोड़ा सा नाम से ही पता चल रहा है कि हम जो आ, सोशल को सर्विस देंगे जिससे उन लोगों का आ, जो मासेस है उसका बेटर रिफॉर्म हो पाए। चलिए फिर आगे चलते हैं। आगे मिलता है हमें रामकृष्ण मूवमेंट, तो या फिर स्वामी विवेकानंद की बात करेंगे, रामकृष्ण मूवमेंट, स्वामी विवेकानंद छूट जाए ऐसा हो ही नहीं सकता। और उस टाइम रामकृष्ण मूवमेंट में बात ये थी कि अगर हम सर्विस करते हैं मैन की, is the service of God, यानी कि अगर हम व्यक्ति, व्यक्ति की सर्विस करते हैं, मतलब उसको अगर हम सेवा भाव से उसकी पूजा करते हैं या उसको समझते हैं, तो इसका मतलब है हम गॉड की पूजा करते हैं। इसके फाउंडर कौन थे? रामकृष्ण मिशन, ठीक। अच्छा, ये मिशन जो था वो परमार्थ और व्यवहार की बात किया करता था। ये पॉइंट थोड़े से आपको याद रखने हैं। हो सकता है आपसे क्वेश्चन पूछ ले कि रामकृष्ण मिशन या फिर स्वामी विवेकानंद, ये जो कहानी थी वो किसकी बात करती थी? परमार्थ और व्यवहार की। और service of jiva is a worship of Shiva. अगर आप किसी भी प्राणी की सेवा करते हैं तो आप शिव की सेवा करते हैं या शिव की पूजा करते हैं। ये बात कौन करता था? रामकृष्ण मूवमेंट। ओके, अच्छा, ये बिलीव करते थे फिलोसफी ऑफ वेदांता में, ठीक। और क्रिश्चियन जो है वो बेटर है फॉर क्रिश्चियन के लिए और हिंदू बेटर है किसके लिए? हिंदू के लिए। तो इसको बोलते हैं फिलोसफी ऑफ वेदांता। अच्छा, पार्लियामेंट ऑफ रिलीजन जो रिलीजन हेल्ड हुआ था शिकागो में, वो कब हुआ था? अठारह सौ तिरानवे में। ये पॉइंट थोड़ा सा आपको याद रखना है, जहां पे विवेकानंद ने सबका दिल जीत लिया था, है ना। चलिए आगे चलते हैं। फिर हम फिर हमें मिलता है दयानंद सरस्वती, आर्य समाज। ये एक्चुअली में रिवाइवलिस्ट थे, हम पहले ही पढ़े आए। अब आप मेरे को बताएंगे रिफॉर्मिस्ट में कौन कौन से थे और रिवाइवलिस्ट में कौन कौन से थे, इनका जवाब आप मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे, जिसको मैंने पार्ट थर्ड में डिस्कस किया है।
और इनके गुरु थे स्वामी बिरजानंद। ये फाउंडर थे इसके, जो फाउंडर दयानंद सरस्वती आर्य समाज, तो इसके दयानंद सरस्वती इसके फाउंडर थे। मैंने यहाँ पे एंड में लिख दिया इसलिए थोड़ा सा कंफ्यूज ना हो। और इन्होंने सत्यार्थ प्रकाश, ये वाला क्वेश्चन आपका आ चुका है, वो सत्य प्रकाश है, कंफ्यूज मत हो जाना डियर, वो आपका सत्य प्रकाश है, है ना, जो हम ऊपर पढ़ गया है। और ये आपका क्या है, सत्यार्थ प्रकाश, जिसके कौन थे, आपके करसनदास मौल, मौलजी। अच्छा, और ये बात करते थे ट्रू एक्सपोनेंट्स की। अच्छा, स्लोगन था इनका बैक टू वेदास। ये वाला क्वेश्चन भी आपको ध्यान रखना है कि बैक टू वेदास यानी कि वेदों की ओर वापस लौटो, ये बात करी दयानंद सरस्वती के द्वारा। और ये मोक्ष की बात किया करते थे। और क्रिटिसाइज इन्होंने जैसे पुराण है, प्रीस्ट ऑफ हिंदू है और माया है, इन सबको इन्होंने क्रिटिसाइज किया, मतलब उनकी आलोचना की। और बिलीव करते थे कर्मा एंड री इनकारनेशन का मतलब होता है ईश्वर का जन्म होता है, उन सबको ये बिलीव करते थे, इनका बिलीव था। और चतुर्वर्ण सिस्टम होना चाहिए, जैसे ब्राह्मण सॉरी ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र, ये तो होना चाहिए, लेकिन डियर ये बर्थ के आधार पे ना होके उनके व्यवसाय के आधार पर होना चाहिए। तो ये बात बहुत अच्छी कही दयानंद सरस्वती ने। अच्छा, उसके बाद हम देखते हैं मैरिज की बात करें तो बॉय के लिए उन्होंने 25 और गर्ल्स के लिए 16 रखी, ठीक। इंटरकास्ट मैरिज को भी इन्होंने सपोर्ट किया, विडो रीमैरिज की भी बात करी। अब भाई सीधी सी बात है, जब रिफॉर्म की बात चल रही है वुमेन्स और कास्ट को लेके, तो इनको कहाँ छोड़ सकते हैं विडो रीमैरिज को। अच्छा, अब उसके बाद डीएवी लाहौर एट लाहौर ये स्कूल खोला गया, उसमें दो थे, एक कॉलेज पार्टी या कल्चर पार्टी बोला जाता था और एक थी महात्मा जिसको बाद में गुरुकुल बोला गया। ये पॉइंट थोड़े से आपको याद रखने हैं। और शुद्धि मूवमेंट भी इनके द्वारा चलाया गया। सो, इसमें कौन कौन थे कल्चर पार्टी में? लाला हंसराज, लाला आ, आपका चांद एंड लाला लाजपत राय, ये आपके थे कल्चर पार्टी में। ये चाहते थे कि इंग्लिश जो है ये इन्वॉल्व हो और नॉन वेजिटेरियन, नॉन वेजिटेरियन का मतलब मांस वास सब खाओ, कोई दिक्कत नहीं है। और ये कंट्रोल कर रहे थे उस टाइम किसको, डीएवी को। महात्मा या लेटर गुरुकुल की बात करें तो इनके शब्द से ही आपको निकल के आएगा। इसमें जैसे गुरु आपके थे दत्ता विद्यार्थ और लाला मुंशीराम और स्वामी श्रद्धानंद, ये इसमें शामिल थे। ये अब देखिए जब गुरुकुल की बात है तो इंग्लिश कहाँ से आ जाएगी, यहाँ पे आएगी संस्कृत। और ये किसकी बात करते थे, वेजिटेरियन की, और ये कंट्रोल कर रहे थे क्या, लोकल एरिया। क्लियर कट है। अच्छा चलिए आगे देखते हैं। सेवा सदन, इसके फाउंडर थे वी एम मालाबारी और दीवान दयाराम गिडुगल। और एक्चुअली में वी एम मालाबारी ने इंडियन इंस्पेक्टर, इसके ये एडिटर थे, ये आपका जर्नलिस्ट था एक। अच्छा, इनका एम क्या था, विडो रीमैरिज करवाना या डिस्कार्डेड वुमेन हेल्प और एज ऑफ कंसेंट एज। देखिए तो बी एम मालाबारी या सेवा सदन जो था वो एज ऑफ कंसेंट एक्ट की भी बात करता था, जिसकी बात, जिसका यूपीएससी में क्वेश्चन बना है रखमाबाई में, ठीक है। और बी एम मालाबारी की अगर हम बात करें तो ये पारसी सोशल रिफॉर्मर थे, ये थोड़ा सा पॉइंट आपको याद रखना है। आगे चलते हैं, फिर हमें मिलता है देव समाज, जिसके फाउंडर थे शिव नारायण अग्निहोत्री, और इन्होंने देव शास्त्र बुक जो थी उसके बारे में बताया, और चाइल्ड मैरिज के अगेंस्ट में थे ये, और नॉन वेजिटेरियन के भी ये अगेंस्ट में थे। ओके, अच्छा अब देखिए, अब हमारा एक क्वेश्चन बनता है जो क्वेश्चन है 2018 का। अब हम इसको सॉल्व करेंगे। चलिए थोड़ा सा मैं छोटा कर लिया।
Which among the following event happened earlier, इनमें से कौन सा इवेंट जो था वो पहले हुआ? तो थोड़ा सा हम इसके बारे में देखते हैं। पहला है हमारे पास स्वामी दयानंद स्टेबलाइज आर्य समाज, ठीक है। दीन बंधु, देखिए इसको हम पढ़ के आ रहे हैं ऊपर, ध्यान रखना मैं पहले कह चुका था। मित्रा रोट नील दर्पण, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय रोट आनंद मठ, इसको भी हम ऊपर पढ़ के आ रहे हैं। उसके बाद मिलता है हमें सत्येंद्रनाथ टैगोर, इसको भी हम ऊपर पढ़ के आ रहे हैं। Become the first Indian to succeeder in Indian civil services examinations. तो सबसे पहले हम मान के चलिएगा आपका दीनबंधु मित्र मेला से ही स्टार्ट करते हैं, तो या फिर हम नील दर्पण से स्टार्ट करते हैं। तो नील दर्पण एक्चुअली में क्या था, ये बंगाली प्ले था, बंगाली नाटक था, जिसको लिखा गया दीनबंधु मित्रा के द्वारा। और कब? अठारह सौ अट्ठावन से लेकर अठारह सौ उनसठ, यानी कि आप कह सकते हो 1860 के बीच में। ये पॉइंट थोड़ा सा हमारा हो गया, ठीक है। दूसरा, दूसरा हम बात करते हैं आर्य समाज की। तो आर्य समाज की अगर हम बात करें तो इसको फाउंड किया गया था 1875 में, कहाँ पे? बॉम्बे में। और किसके द्वारा? स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा। ये कुछ आप कह सकते हो जो हिस्ट्री की टैगलाइन होती है वो थोड़ी सी हमें याद होनी चाहिए, 1860 है ये। अच्छा, फिर आगे चलते हैं, फिर हमें मिलता है अगर हम यहीं पे देखिए उन्होंने गो बैक टू वेदास की बात करी, हालांकि मैंने यहाँ पे सन नहीं लिखी थी, बट हाँ ये क्वेश्चन कुछ टिपिकल हो सकता था आपके लिए, बट हाँ इसको आप लगाते तो डेफिनेटली हो जाता। क्यों? क्योंकि ये थोड़ी सी चीजें हमें याद भी रखना बहुत जरूरी हो जाती हैं। आनंद मठ की बात करें तो ये आपका अठारह सौ बयासी में। अच्छा, अब उसके बाद फिर हमें मिलता है सत्येंद्रनाथ टैगोर जो थे वो कब आपके फर्स्ट इंडियन सिविल सर्विस बने, है ना। तो इस इनकी अगर हम बात करें वो था अठारह सौ चौंसठ में। तो आपको इनमें सबसे पहले कौन सा मिलता है, तो वो मिलता है दीनबंधु मित्रा रोटा नील दर्पण। अब आपको करना क्या है, देखिए ये तो क्वेश्चन रिपीट नहीं होगा डेफिनेटली, ये क्वेश्चन आप रिपीट नहीं होगा, बन गया तो बन गया, बट हाँ इनके थीम बेसिस पे आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। जैसे दीनबंधु मित्र मेला जो थी या फिर नील नील दर्पण जो था वो किसके द्वारा लिखा गया, तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है, वो आपका दीनबंधु मित्र के द्वारा लिखा गया, ठीक है। अच्छा, और उसके बाद बाद बाकी तो हम पढ़ के आ रहे हैं, तो उसका आंसर हमारे पास क्या हो जाएगा, दीनबंधु, ठीक है, मित्रा रोट नील दर्पण। तो ये हमारे पास आंसर हो गया इसका। चलिए आगे चलते हैं। फिर फिर हमारे पास आप देख रहे हैं आप किस तरीके से हम क्वेश्चन लगा रहे हैं, सो प्लीज आप मेरी इस मेहनत को थोड़ा सा लाइक और कमेंट जरूर करें, जितने भी लोग वीडियो देखें कमेंट जरूर करें, थोड़ा मोटिवेशन मिलता रहे मुझे, है ना, क्योंकि जॉब होने के साथ साथ मुझे काफी मेहनत करनी होती है इसमें। सो अब हम देखते हैं भारत धर्म महामंडल, एक्चुअली में इसके फाउंडर थे पंडित मदन मोहन मालवीय। और अगर हम भारत धर्म महामंडल की बात करें तो ये जो ऑर्गेनाइजेशन था साउथ टू इंट्रोड्यूस, क्या इंट्रोड्यूस करता था, proper management of Hindu religious institutions, यानी कि हिंदुओं के जो रिलीजियस इंस्टीट्यूशन थे उनके मैनेजमेंट की, प्रॉपर मैनेजमेंट की बात करता था ये। और ओपन, क्या ओपन करता, हिंदू एजुकेशनल इंस्टीट्यूट, और मतलब हिंदुओं के लिए एजुकेशनल इंस्टीट्यूट को ओपन करने का भी काम करता था कौन, भारत धर्म महामंडल, ठीक है। ये पॉइंट थोड़ा सा आपको याद रखना है। आगे मिलता है हमें राधा स्वामी मूवमेंट, जिसको शिव दयाल साहब के द्वारा स्टार्ट किया गया। अब बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट आने वाला है हमारे पास, उसको देखेंगे हम। हमारे पास है श्री नारायण गुरु धर्म परिपलना, है ना, एस एन डी पी, जो कि रीजनल मूवमेंट था, और ये किसके लिए था? Depress class versus upper class के बीच में था, ठीक है। अच्छा, कहाँ पे था ये? ये था इजवास ऑफ केरला। अब देखिए इजवास एक वर्ड है, ये पॉइंट थोड़ा सा आपको याद रखना है कि इजवास का मतलब क्या होता है। इजवास का मतलब होता है बैकवर्ड हिंदू कास्ट। अब जैसे उसमें आपका बीसी हो गया, एससी हो गया, एसटी हो गया, ये सब बैकवर्ड हिंदू कास्ट हैं जिनको केरला में इजवास बोला जाता है। क्लियर कट, ओके। फाउंडर्स के थे नारायण गुरु स्वामी, ठीक, और इन्होंने चलाया था अरु अरिवुपुरम मूवमेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे पास। स्टेबलाइज किया उन्होंने स्टॉल शिवालिंगम, कहाँ पे? अरिवुपुरम शिवरात्रि के दिन, ठीक है, अठारह सौ अट्ठासी में। अच्छा, ये किसी इशू की बात करता था? Right of admission to the public school, मतलब जो लोअर कास्ट के लोग हैं, बैकवर्ड कास्ट के लोग हैं, या जिन्हें इजवास बोला जाता था, तो उनको राइट मिले पब्लिक स्कूल में एडमिशन के लिए। और रिक्रूटमेंट टू गवर्नमेंट सर्विस, और गवर्नमेंट सर्विस में इनको रिक्रूटमेंट मिले। Access to roads entry in a temple, तो देखिए टेंपल में या रोड्स पर उनको क्या मिले? एक्सेस मिलेगी। किनको? लोअर कास्ट को, कि भाई वो भी वहां पे जाएं। अच्छा, पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन, और उनको पॉलिटिकल में भी शामिल किया जाए। ये कौन मांग करता था? श्री नारायण गुरु धर्मा परिपालना, ठीक। अच्छा, आगे बात करते हैं। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन देखते हैं, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, हो सकता है आपसे पूछ ले, who among the following was associate. Associate वाला क्वेश्चन भाई यूपीएससी की यही खास बात है। अब आप, उसने आपको एस एन डी पी दे दिया, योगम। अब योगम से आप समझ पा रहे हैं ना, तो इसके कौन थे भाई? देखिए पंडित रमाबाई सरस्वती नहीं भाई, एन कुमारन आसन नहीं, श्री नारायण गुरु, बस क्लियर आंसर। मुदालियर थे नहीं हमारे पास, तो ये थोड़ा सा आपको याद रखना। देखिए एसोसिएट मैं फिर कह रहा हूँ आपसे, देख के चलना है आपको। चलिए आगे चलते हैं फिर। जस्टिस मूवमेंट की बात करते हैं तो C N Mudaliar, T M Nair और पी टी त्यागराजा, ये थोड़ा सा देखना था बस और कुछ नहीं है। Self respect movement E V Ramaswamy Naicker, ठीक है। अच्छा, इनका एम क्या था कि वेडिंग विदाउट ब्राह्मण प्रीस्ट, भैया शादी करिएगा पर किसी भी ब्राह्मण को बुलाने की जरूरत नहीं है, और ये आपके सेल्फ रेस्पेक्ट मूवमेंट के अंतर्गत आता है, ठीक है। टेम्पल एंट्री मूवमेंट, अब देखिए वो अलग था, ये अलग है इसमें, बट हाँ श्री नारायण गुरु तो रहेंगे ही, थोड़ा सा और बड़ा कर लेता हूँ तो वो समझ में आएगा। श्री नारायण गुरु तो रहेंगे, एन कुमार आसन भी रहेंगे और टी के माधवन भी रहेंगे, ठीक है, एडिटर। और उसके बाद हम देखते हैं यहाँ पे थोड़ा सा एक पॉइंट, एक पॉइंट निकल के आता है हमारे पास, क्या था कि एक्चुअली में श्री नारायण गुरु की बात करें और एन कुमारन आसन या फिर टी के माधवन की, ये एक्चुअली में प्रोमिनेंट सोशल रिफॉर्मर थे और ये एडिटर थे किसके? देशाभिमानी, देशाभिमानी यानी देश का अभिमान, ये पॉइंट थोड़ा सा याद रखना था। और देशाभिमान की अगर हम बात करें तो ये took up the issue of the temple entry with the Travancore administration, ठीक है। अच्छा, उसके बाद हम बात करते हैं, इसमें एक और था वैकोम सत्याग्रह। वैकोम सत्याग्रह का मतलब ये था in Madras for the temple entry. देखिए वैकोम सत्याग्रह का मतलब यही था कि टेम्पल में एंट्री मिले, ओके। अच्छा, के कलप्पन या फिर सुब्रमण्य अय्यर और कृष्णा पिल्लाई, ए के गोखले, ये सब रिलेटेड थे किससे? टेम्पल एंट्री से।
अच्छा, फिर हमें मिलता है इंडियन सोशल कॉन्फ्रेंस की हम बात करेंगे तो एम जी रानाडे और रघुनाथ राय, इनका एम क्या था? इंडियन सोशल रिफॉर्म की अगर हम बात करें तो इनका एम था इंटरकास्ट मैरिज हो और अपोज पोलिगेमी, पोलिगेमी का अपोज किया उन्होंने, और जिस, जिसमें क्रुलिज्म आता है, और उन्होंने लॉन्च किया था क्या आपका प्लेज्ड मूवमेंट, ठीक है। अच्छा, अब प्लेज मूवमेंट, प्लेज का मतलब शपथ प्रतिक्रिया, शपथ मूवमेंट। अब देखिए ये थोड़ा सा आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि शपथ मूवमेंट क्या था। तो pledge movement to inspire people to take a pledge against the child marriage, मतलब शपथ मूवमेंट का मतलब ये था कि भाई हम शपथ ले रहे हैं, कसम खा रहे हैं कि हम बच्ची की शादी नहीं करेंगे। क्लियर कट। चलिए अब उसके अंदर आता था इंडियन सोशल कॉन्फ्रेंस, जिसमें एम जी रानाडे और रघुनाथ राय थे। आगे बात करते हैं हम वहाबी या फिर वलीउल्लाह मूवमेंट। ये एक्चुअली में रिवाइवलिस्ट था, ये हम ऊपर पढ़ चुके हैं, पार्ट सेकंड में देख चुके हैं। मैं फिर आपसे कह रहा हूँ प्लीज आप पार्ट वन पार्ट टू को देखें, तभी आपको ये समझ में आएगी वीडियो, अदरवाइज नहीं आएगी, आपको डिफिकल्टी होंगी। ओके, अच्छा, इंस्पायर्ड थे ये अब्दुल्ला बहाब ऑफ, जिसमें काफी लोग थे, जैसे आपका साहब अली अल्लाह है या सैयद अब्दुल अजीज हैं, सैयद अहमद बरेलवी हैं। इनका आइडिया क्या था? ये four school for the Muslim jurisdictions and conflict, conflict interpretations of the Quran and Hadith. तो ये एक्चुअली में जो भी आप कह सकते हो, ये चाहते थे कि चार स्कूल मुस्लिम ज्यूरिस्प्रूडेंस को लेके बने और जो कॉन्फ्लिक्ट होता है इंटर पार्टीशन कुरान और हदीस को लेके, उसकी भी ये बात किया करते थे। अच्छा, अब मैं अगर इसकी एक बात और आपको बताना चाहूँगा थोड़ी सी कि एक दारुल हर्ब है और एक दारुल उल इस्लाम है, इनका मतलब क्या है? तो इंडिया ने, India was consider to be a Darul ul Harb, इसका मतलब था nation at war, nation nation at war, और उसके बाद territory of war that is at water with those following Islam, जो किसको फॉलो करते हैं इस्लाम को, जिसको बोलते हैं Darul ul Harb, and it needed to be converted to Dar ul Islam, जिसको बोलते हैं लैंड ऑफ इस्लाम। ये थोड़ा सा आपको समझना है, इसका मतलब था लैंड ऑफ इस्लाम, यानी कि दारुल उल हर्ब को कन्वर्ट करना था किसमें, दारुल इस्लाम में, ठीक है। प्ले एंटी ब्रिटिश रोल, भैया सीधी सी बात है, कोई मूवमेंट चलेगा या तो वो कास्ट को लेके होगा, या फिर वुमेन्स को लेके होगा, या फिर आपका रिफॉर्म को लेके होगा, या फिर एंटी ब्रिटिश रूल बनेगा, बस क्लियर कट है। चलिए फराजी मूवमेंट की बात करेंगे तो हाजी शरीयतुल्लाह, इनका एम क्या था, ऑर्गेनाइज करना पैरामिलिट्री फोर्स, फाइट करना अगेंस्ट हिंदू लैंडलॉर्ड के, ठीक है। और फिर हमें मिलती है यहाँ पे एक और हमें समझना है, बना रखा है इसलिए कि ये थोड़ा सा आपको याद हो जाए, जैसे तहदीब, तहदीब उल अखलाक ये लिखा गया था सर सैयद अहमद खान के द्वारा, ठीक है। और सर सैयद अहमद खान की बात करें तो इनके नाम से यूनिवर्सिटी भी है, Aligarh Muslim University, which is Represent I think thirty six thirty six thousand students, है ना। अच्छा, फराजी मूवमेंट हमने देख लिया। उसके बाद हम बात करते हैं अहमदिया मूवमेंट्स की बात करेंगे तो उसके मिर्जा गुलाम अहमद थे और इन्होंने जिहाद को अपोज किया था। और अहमदिया मूवमेंट की बात करें तो वहाज की ये बात किया करता था। चलिए फिर हम आगे चलते हैं। देवबंद स्कूल या दारुल उलूम, ये भी रिवाइवलिस्ट थे, ये हम ऊपर पढ़ के आ रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आराम समझ में आ रहा होगा। और फाउंडर थे ये ऑर्थोडॉक्स उलेमा के रूप में, जिसमें मोहम्मद कासिम नाउटोवी, राशिद अहमद, राशिद अहमद गंगोही, उसके बाद मौलाना अब्दुल कलाम आजाद। और देखिए ये बात मैं बता ही चुका आपको, एएमयू के फाउंडर थे, है ना, फेवर में थे ये आईएनएससी के। अच्छा, वेलफेयर ऑफ मुस्लिम की बात जो है वो अलीगढ़ मूवमेंट किया करता था, मतलब मुसलमानों का कल्याण हो, ये बात अलीगढ़ मूवमेंट करता था। और इसका एम क्या था? Moral and religious regeneration of the Muslim community, ठीक है, किसका? देवबंद स्कूल ऑफ दारुल का। अब हम एमसीक्यू लगाएंगे, एमसीक्यू देखते हैं क्या है हमारे पास। ये आपको बहुत अच्छी तरीके से समझना है इसको, ठीक है। Which of the following was, was and were the objective of the Deoband movement? आपका 2023 बेस्ड क्वेश्चन है। Spreading the teaching of the Quran among the Muslim, भाई ठीक है। देवबंद स्कूल का मतलब ये था कि भाई इस जो मुस्लिमों के बीच में कुरान को पढ़ाना, ठीक है। जिहाद के ये अगेंस्ट में था, जिहाद अगेंस्ट दी फॉरेन पावर। अच्छा, वेलफेयर ऑफ मुस्लिम, भाई ये तो हम पढ़ के आ रहे हैं, वेलफेयर ऑफ मुस्लिम की बात तो अलीगढ़ मूवमेंट ने करी थी, तो ये वाला तो हमारा डेफिनेटली ये गलत हो जाएगा। तो उसका मतलब हमारे पास आंसर कौन सा आ जाएगा? ओनली पेयर टू। चलिए अब हम बात करते हैं कुछ पॉजिटिव और नेगेटिव एस्पेक्ट पढ़े। ओके, सो अब हम बात करते हैं रिफॉर्म के क्या-क्या पॉजिटिव और नेगेटिव एस्पेक्ट रहे। ओके, सो उससे पहले देखते हैं फर्स्ट क्या था, लिबराइज, liberations of the individual from the conformity out of fear psychosis। इसका मतलब ये था कि व्यक्ति को भय मनोविकार से इनको मुक्ति मिली। Worship made up more personal affair. अब भाई क्या था कि पूजा और व्यक्तिगत मामला बन गया। Culture root to the middle class thus mitigating the sense of the humiliations much needed self respect gain. ये तो भाई सीधी सी बात है कि इसमें सेल्फ रेस्पेक्ट गेन ज्यादा हुआ था, उसकी ज्यादा अवस्था, ज्यादा आवश्यकता हुई। और मध्यम वर्ग तक के अगर हम सांस्कृतिक जड़ें की बात करें तो इन्होंने इस प्रकार से सीन को कम कर दिया कि भाई अब आदमी को क्या था कि अत्यंत ही आत्मसम्मान चाहिए उसको। फोस्टर सेकुलर आउटलुक मतलब धर्म निरपेक्ष दृष्टिकोण को भी बढ़ावा मिला इससे। Encourage social climate for the modernisation मतलब आधुनिकीकरण के लिए सामाजिक माहौल को प्रोत्साहित किया। Ended India's culture intellectual isolation for the rest of the world मतलब शेष विश्व ने भारत का सांस्कृतिक और बौद्धिक अलगाव भी समाप्त हुआ। आगे है evolution of the national consciousness मतलब राष्ट्रीय चेतना का विकास हुआ। ये सब पॉजिटिव एस्पेक्ट हैं रिफॉर्म्स के। अच्छा, नेगेटिव एस्पेक्ट क्या थे? जैसे Narrow social base. Narrow social का मतलब है संकीर्ण सामाजिक आधार हुआ। उसके बाद हम बात करते हैं इनडायरेक्टली इनकरेज मिस्टिसिज्म, इसका मतलब होता है कि रहस्यवाद को ज्यादा बढ़ावा मिला। फिर हमें मिलता है over, over emphasis on religious philosophical aspect of the culture while under, uh, under, under missing secular and moral aspect. मतलब सांस्कृतिक के जितने भी धार्मिक या दार्शनिक पहलुओं पर अत्यधिक जोर, धर्मनिरपेक्ष और नैतिक पहलुओं पर कम जोर देना, ये सब काम थे। Hindu praise confines to ancient India history and Muslim praise to medieval history, creating a notion of two separate people and increase communal consciousness. देख रहे हैं आप क्या हुआ था कि हिंदुओं की प्रशंसा प्राचीन भारतीय इतिहास और मुस्लिमों को, मुस्लिमों के, अ, प्रशंसा मध्यकालीन इतिहास तक ही सीमित हो गई, जिससे दो अलग-अलग लोगों की धारणा पैदा हुई, यानी कि सांप्रदायिक, सांप्रदायिक चेतना बढ़ी। आगे है फिर historical process of the evolution of composite culture arrest to the some extent, मतलब सामाजिक सांस्कृतिक के विकास को ऐतिहासिक प्रक्रिया जो थी वो कुछ हद तक रुकी। ये सब नेगेटिव और पॉजिटिव एस्पेक्ट थे। चलिए आगे चलते हैं फिर हम क्या है, अब हम आ जाते हैं चैप्टर नंबर अपना 10 पर। देखिए इजीली सॉल्व हो रहा है, क्वेश्चन लग रहा है, कोई भी डिफिकल्टी नहीं है। ओके, सो वीडियो थोड़ी सी ये लेंथी हो जाएगी। Political association in Bengal, Bengal में सबसे पहले देखते हैं तो जैसे बंग भाषा प्रकाशिक सभा राजा राम मोहन के, राजा राम मोहन राय के द्वारा 1836 में, और इसका एम क्या था, अ, जो एजुकेशन देनी चाहिए किसके द्वारा, थ्रू मदर टंग। अब देखिए यहाँ पे ये पॉइंट थोड़ा सा आपको समझना है कि मदर टंग का मतलब क्या होता है। मदर टंग का मतलब होता है हमारी, अ, मातृभाषा। जैसे हम कह देते हैं कि गांव में देखा होगा आपने, जब बच्चे स्कूल जाते हैं तो वहां बोलते हैं एरा एरी, इस टाइप की भाषाएं जो होती हैं वो मदर टंग में, तो उनको लैंग्वेज देनी चाहिए, इसके लिए बनाई गई बंग भाषा प्रकाशिक सभा। अच्छा, इन्होंने बिल्डअप किया क्या था, पब्लिक ओपिनियन जो किस फेवर में होनी चाहिए, नेशनलिज्म के। क्लियर कट है। जमींदारी एसोसिएशन या फिर लैंड होल्ड सोसाइटी, इसको फर्स्ट पॉलिटिकल एसोसिएशन भी बोला गया। इसमें क्या था, इसमें थे आपके फाउंडर द्वारकानाथ टैगोर, प्रसन्न कुमार टैगोर, रा, अ, राजामल सेन और भवानी चरण मित्रा। ये कहाँ की बात थी, कलकत्ता के 1838 में। अच्छा, ये सोसाइटी जो थी वो प्रमोशन चाहती थी किसके, किनका, लैंड होल्डर का, है ना, और थ्रू द पिटीशन इन्हें गवर्नमेंट में। अच्छा, इनकी डिमांड थी जैसे जुडिशरी को रिफॉर्म को लेके, पुलिस को लेके या रेवेन्यू डिपार्टमेंट को लेके। अच्छा, फिर हमें मिलती है बंगाल ब्रिटिश इंडियन सोसाइटी, जो मर्ज होकर बनी थी इंडियन सोसाइटी और बंगाल ब्रिटिश से, ठीक है। अच्छा, ये फॉर्म हुई थी बंगाल, बिहार और उड़ीसा में। इनकी डिमांड क्या थी बीवाईएस की, तो ये चाहते थे कि लेजिस्लेचर जो है वो सेपरेट स्टेबलाइज हो और एग्जीक्यूटिव को जुडिशरी से अलग किया जाए। उसके बाद जो हायर ऑफिसर होते हैं उनकी सैलरी को थोड़ा सा रिडक्शन दिया जाए, उनको रिडक्ट किया जाए, और ये।
एबोलिश करना चाहते थे साल्ट ड्यूटी, आबकारी और स्टाम्प ड्यूटी को, और ये सारी डिमांडें एक्सेप्टेड कर ली गई कब, अठारह सौ तिरपन के चार्टर एक्ट के थ्रू। अब आपका यूपीएससी में क्वेश्चन कैसे बनेगा, आपको इतनी सारी कंडीशन दे दी गई और प्लस ये भी दे दिया गया कि ये इसमें था, फिर आपसे ये पूछा जाएगा कि ये किस चार्टर के थ्रू था, तो आपको पता होना चाहिए अठारह सौ तिरपन। अच्छा चलिए आगे चलते हैं। फिर हमें मिलती है ईस्ट इंडिया, ईस्ट इंडिया एसोसिएशन, इसको लेके आए दादा भाई नौरोजी अठारह सौ छियासठ में, कहाँ पे, लंदन में, और ये प्रमोट कर रही थी किसको, इंडियन वेलफेयर को, और यहाँ पर डिस्कस होते थे इंडियन क्वेश्चंस। उसके बाद पॉलिटिकल एसोसिएशन बॉम्बे की बात करते हैं तो पूना सार्वजनिक सभा, इसके फाउंडर थे एम जी रानाडे, और ये क्या चाह रही थी, ये क्या कर रही थी, इसका एम क्या था, टारगेट क्या था, ये सर्विंग कर रही थी as a bridge between the government and people. तो पीपल और गवर्नमेंट के बीच में एज अ ब्रिज के रूप में ये सर्विंग कर रही थी। अच्छा ये डिमांड क्या कर रही थी, पूना सार्वजनिक सभा ये कह रही थी भाई ठीक है पार्लियामेंट में हमारा रिप्रेजेंटेशन हो, बट हम अगेंस्ट में किसके, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट के। फिर हमें मिलते हैं बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन, ये बदरुद्दीन तैयब जी, फिरोज शाह मेहता, के टी तेलंग। यूपीएससी में क्वेश्चन कैसे बनेगा उसके बारे में थोड़ा सा मैं बता दूं। आपसे क्वेश्चन ऐसे पूछेगा कि Poona Sarvajanik Sabha is against in Indian representation in a parliament and demanded vernacular press act. आप कंफ्यूज आ गए, आप डेफिनेटली वहां क्वेश्चन गलत कर आएंगे। आपको ध्यान रखना है किसकी डिमांड थी और क्या अगेंस्ट थी। चलिए एक एमसीक्यू लगाएंगे, इसका मैंने आंसर भी लिख रखा है, क्यों लिख रखा है, ये प्रेडिक्टेबल है, पॉसिबल है क्वेश्चन यहाँ से बने, ठीक है। सो क्या है, Which one of um, the uh, following political association, association it's very important है ना, was formed in earliest, इनमें से पहले कौन सा हुआ था, द ईस्ट इंडिया एसोसिएशन या फिर बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी या Indian League, National Indian Congress. तो ये तो नहीं होगा, ये तो वही बहुत पुराना था, वो सॉरी अभी का था, लेटेस्ट था। तो सबसे पहले देखते हैं जो अपनी बंगाल ब्रिटिश इंडियन सोसाइटी थी, ये क्रिएट होती है अठारह सौ तैंतालीस में, और इनका गोल जो था वो गैदरिंग एंड डिसमिनेटिंग इंफॉर्मेशन किसके बारे में, about the current state of the British India people. Okay, उसके बाद दादा भाई नौरोजी ने फाउंड किया था ईस्ट इंडिया एसोसिएशन लंदन में, कब, अठारह सौ छियासठ में, और ये एग्जामाइन कर रहे थे क्या इंडियन सब्जेक्ट को एंड इंक्रीज कर रहे थे किसको, governmental official in England and to promote Indian welfare. Sisir Kumar Ghosh ने फाउंड किया इंडियन लीग को कब, अठारह सौ पचहत्तर में, और इनका गोल था raising the sentiment of the nationalism among the mass, यानी कि कुल मिला के ये है कि जो इंडियन पीपल हैं उनके बीच में नेशनलिज्म को रेजिंग करना एंड फोस्टरिंग पॉलिटिकल एजुकेशन। अठारह सौ पचासी में क्या होता है, इंडियन नेशनल कांग्रेस फाउंड हुई। अब आपको याद कैसे रखना है, अब यहाँ से क्वेश्चन कैसे पूछा गया है, तो देखिए ईस्ट इंडिया एसोसिएशन कब, ये आपकी हो गई दादा भाई नौरोजी के द्वारा अठारह सौ छियासठ में। ओके, और बंगाल ब्रिटिश इंडियन सोसाइटी अभी हमने पढ़ी है, जस्ट ज्यादा टाइम भी नहीं हुआ है हमें, तो ये हमारी कब हुई थी, ये हुई है हमारी अठारह सौ तैंतालीस में, ठीक है। उसके बाद आती है इंडियन लीग शिशिर कुमार घोष के द्वारा अठारह सौ पचहत्तर में, अठारह सौ पचहत्तर। फिर हमें मिलती है, ये तो हमें पता ही है भाई अठारह सौ पचासी, ये तो बहुत सरल है भाई, ठीक है। इसका मतलब हमारा आंसर क्या हो जाएगा, बंगाल ब्रिटिश इंडियन सोसाइटी। चलिए आगे चलते हैं, फिर आगे मिलता है हमें।
पॉलिटिकल एसोसिएशन कहाँ की, मद्रास की। तो मद्रास में ज़्यादा नहीं है, थोड़ा सा आपको देख लेना है। अभी हमने बॉम्बे का देखा, बंगाल का देखा, इसी मद्रास का देख लें। तो इसमें थे मद्रास नेटिव एसोसिएशन, इसके थे आपके गजल्लू सुचट्टी और मद्रास मद्रास महाजन सभा की अगर हम बात करते हैं तो इसके M Veeranganachari, V M Subramania Iyer, P Anand Charlu. अच्छा, इनका एम क्या था, ये एक्चुअली में ड्रॉ करना चाहते थे, जो मतलब ध्यान देना चाहते थे गवर्नमेंट का, है ना, जो भी प्रॉब्लम फेस की जा रही है पीपल के द्वारा, तो उन सब पे इनका ध्यान अटेंड करना चाहती थी ये सभा, मद्रास महाजन सभा। और पायोनियर नेशनल एसोसिएशन की जो अब ये इसी के अंतर्गत आती है, ठीक है। इंडियन लीग अभी हमने पढ़ी शिशिर कुमार घोष के द्वारा, अभी हमने पढ़ के जस्ट आए हैं। और स्टिमुलेटिंग ये क्या sense of the national among the people, इनका मतलब भी यही था कि भाई जो है लोगों के बीच में क्या फैलाना नेशनलिज्म। अब देखिए जब एंटी कास्ट की बात हो गई, वुमेन्स की बात हो गई, रिफॉर्म की बात हो गई, अब आगे बढ़ रहे हैं ना, तो जब आगे बढ़ेंगे तो नेशनलिज्म की बात होगी। ओके, आगे देखते हैं Indian association of the Calcutta, या फिर इसको बोला गया इंडियन नेशनल एसोसिएशन, ठीक है, और इंडियन एसोसिएशन। ये डिमांड क्या कर रही थी, ये डिमांड ये कर रही थी कि भाई जो आईसीएस का एग्जाम होता है इंडियन सिविल सर्विसेज का, तो उसमें क्या होना चाहिए, जो रिडक्शन हो एज, मतलब एज को घटा के कुछ कर दिया जाए। अच्छा, उसके बाद फिर बात कर रही थी ये सीएससी इन इंग्लैंड, जो एग्जामिनेशन होता है सिविल सर्विस का, वो इंग्लैंड में भी हो और इंडिया में भी हो। ये मांग किसने की थी, ये मांग की थी इंडियन नेशनल एसोसिएशन ने, I N A short form आपको याद रखना है, क्लियर कट है। ये अगेंस्ट में थी किसके, representative arm act and vernacular press act. देखिए पूना, पूना भी हो गई, आ, और उसके बाद तुम्हारी इंडियन नेशनल एसोसिएशन, ये भी वर्नाकुलर प्रेस एक्ट के अगेंस्ट में थी। अच्छा, फिर हम आगे चलते हैं, आगे मिलती है ये, इसका एम क्या था, create strong public opinion on political question. अभी मैंने आपको बताया unity Indian people in common political programme, सारी बात वही चलेगी। अब हम सब एक होंगे, सबसे लड़ लिए हम, है ना। अच्छा, उसके बाद हम बात करते हैं, फिर हमें लेटर इंडियन एसोसिएशन जो थी वो मर्ज हो गई थी किसमें, इंडियन नेशनल कांग्रेस में अठारह सौ छियासी में। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारा यहीं से भी निकल रहा था ये वाला। चलिए फिर हम आगे चलते हैं। हाँ, आगे हमारे पास प्री कांग्रेस कंपेन जो था वो किसके अगेंस्ट में था और किसके सपोर्ट में था, तो आपको याद रखना है वो इल्विट बिल के सपोर्ट में था। और किसके अगेंस्ट में था, जैसे आर्म एक्ट है, लिटिन अफगान सर्विस है, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट है, उसके बाद प्लांटेशन लेबर है, इंडियन सिविल सर्विस है, है ना। इस एग्जाम में एज को कम कर गए, तो ये सारे जो थे प्री कांग्रेस कंपेन थे, ठीक है। तो थोड़ा सा आप याद रख लें, बस आपको सपोर्ट वाला याद रखना है, इससे क्वेश्चन आपको सॉल्व हो जाएगा, इसलिए मैं इसको ज्यादा नहीं बता रहा। चलिए आगे चलते हैं, फिर हम अब हम एमसीक्यू लगाएंगे। एमसीक्यू है, देखिए अभी हम लग के, लगा के आ रहे हैं, थोड़ा सा हटा के लगाया मैंने इस क्वेश्चन को। तो क्या है हमारे पास, match the following pre Congress organisations जो हुई थी वो कौन कौन सी थी। ईस्ट इंडिया एसोसिएशन लंदन में। अब देखिए अभी हमने पढ़ा, ज्यादा टाइम नहीं हुआ हमें, बहुत ही अच्छे तरीके से हमने पढ़ा था दादा भाई नौरोजी, कोई दूर भी नहीं गए हम। इंडियन एसोसिएशन अभी हमने पढ़ा है इसको, इंडियन एसोसिएशन यहाँ वर्ड लिखा हुआ है, किसी भी फॉर्मेट में पूछ ले वो, ठीक है। सुरेंद्रनाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस, तो आपको यहाँ दिख रहे होंगे सुरेंद्रनाथ बनर्जी, बनर्जी। तो ये आपका इंडियन एसोसिएशन किससे हो गया, सुरेंद्रनाथ बनर्जी। पूना सार्वजनिक सभा अभी हम पढ़ के आ रहे हैं, ज्यादा टाइम नहीं हुआ हमें, ठीक है। तो, अ, फिर हमारे पास तीसरे का क्या हो जाएगा, रानाडे, एम जी रानाडे बोलो, या फिर बॉम्ब, अब लास्ट बचा बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन, इसके फिरोज मेहता, अभी हमने पढ़ा है। तो इन चारों में से कोई भी क्वेश्चन नहीं बचा अगर हम दो पेज क्लियर करते हैं, और डेफिनेटली अगर यहाँ से पूछा गया तो आप कर पाएंगे। देखिए कुछ भी ऐसा नहीं था कि हमारा एक क्वेश्चन हट रहा था, यहाँ पे आनंद मोहन बोस थे, है ना, सीधा सीधा मिल रहा था, या सुरेंद्रनाथ बनर्जी थे। उसके बाद हमने अभी थोड़ी देर पहले ही पढ़ा था, ये हमारा था इधर केटी जो है आपका फिरोज शाह मेहता पढ़े थे हमने, एम जी रानाडे पढ़े थे हमने, ठीक है। और उसके बाद हमने ये सारी चीजें हमने देख ली थी, तो इसका आंसर हमारे पास क्या हो जाएगा, ये हमने मैच कर लिया तो आंसर हो रहा है हमारे पास ए, क्लियर कट है। अच्छा अब यही बात है सारी, वो तो हमने पढ़ लिए हैं, Dadabhai Naoroji organise the East India Association है ना, लंदन में अठारह सौ छियासी में, और वो डिस्कस करते थे इंडियन क्वेश्चंस को लेकर, ये सारी बातें ये मैंने आपको बता दी है। चलिए अब हम आ जाते हैं आगे, आगे मिलता है हमें क्या है भाई, कहानी बड़ी अच्छी है। Foundation of the Indian National Congress यानी आईएनएससी, इसको ये, अ, अ, आप कह सकते हो इसको ऑर्गेनाइज किया गया था फर्स्ट आईएनएससी को, अ, बॉम्बे में, तो किसके द्वारा, ए, ए ओ रूम के द्वारा, ये रूम लिखा हुआ नॉट ए होम। अच्छा, सुरेंद्रनाथ बनर्जी एंड आनंद मोहन बोस ये मेन आर्किटेक्ट थे किसके, आईएनएससी के। आईएनएससी बोले तो इंडियन नेशनल कांग्रेस। अब हम आगे बढ़ रहे हैं, गांधी की तरफ जा रहे हैं। वो व्योमेश चंद्र बनर्जी, ये फर्स्ट सेशन, अ, इन्होंने प्रेसाइड किया था व्योमेश चंद्र बनर्जी के द्वारा। दादा भाई नौरोजी ये इन्होंने तीन बार ये प्रेसिडेंट बने थे। और कंदाम्बिनी, अ, अगर हम कदाम्बिनी की बात करें तो ये फर्स्ट वुमेन ग्रेजुएट थी कलकत्ता से, जो इन, इन्होंने, अ, एज अ, अ, इसमें, अ, कांग्रेस में काम किया। अब हम आ जाते हैं, ये तीन बल्ब हैं, ये है क्या, सेफ्टी बल्ब जिसको लाला लाजपत राय, थोड़ा सा याद करना है, हो सकता है यहाँ से एमसीक्यू बने, क्यों, क्योंकि मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि इसके बनने के चांस ज्यादा हैं। कॉन्स्पिरेसी थ्योरी आरपी दत्ता और लाइटिंग कंडक्टर थ्योरी जी के गोखले। अच्छा, सेफ्टी बल्ब एक्चुअली में ब्रिटिश ने बनाया इसलिए था कि जिससे इसमें क्या होगा कि ये हमारी हेल्प करेगी, है ना, सेफ्टी बल्ब, और जो भी, अ, इंडियन में जो भी डिसकंटेंट अगर रिलीज होगा तो उन सबसे हमें बचा लेगी, इसके लिए रिगार्डिंग इसको किया गया था। तो इनकी एक कॉन्स्पिरेसी थी इस टाइप की, है ना। तो इसमें खाली, हालांकि आपको ज्यादा नहीं डीपली जाना है, आपको पॉइंट समझना है कि सेफ्टी बल्ब जो लाला लाजपत राय और कॉन्स्पिरेसी थ्योरी आरपी दत्ता और लाइटिंग कंडक्टर थ्योरी जी के गोखले। अच्छा, एम क्या था कांग्रेस का, ये मॉडरेट अप्रोच की बात करती थी। इनमें इनकी डिमांड ये थी कि भाई लैंड रेवेन्यू जो है उसका रिडक्शन हो, साल्ट टैक्स नहीं लगना चाहिए, और कुल मिला के ये सब ऐसा होना चाहिए जैसे प्री कांग्रेस से पहले था। अच्छा, ये प्रेयर और पिटीशन की बात किया करते थे, मॉडरेट अप्रोच, और ये कॉन्स्टिट्यूशंस एजिटेशन मतलब कॉन्स्टिट्यूशंस को एजिटेट मतलब आपका गठन के रूप में। और ड्रेन थ्योरी जो थी वो दादा भाई नौरोजी के द्वारा दी गई, जिसमें आर सी दत्ता भी थे और दिस्व वाचा भी थे, और ये ब्रिटिश एक्सप्लोटेशंस की बात करती थी drain theory. Imperial legislative council की बात करें तो इसको इंडियन काउंसिल एक्ट 1861 भी बोला जाता है। 1885 से लेकर 1892 तक in national demand for the constitution reform किया गया, जिसमें आपके पार्टिसिपेंट हुई इंडियन काउंसिल का और कंट्रोल ओवर फाइनेंस। 1892 में कोई भी टैक्सेशन नहीं देना बिना रिप्रेजेंटेशन के। भाई अगर हमारा रिप्रेजेंटेशन, अगर हमारा रिप्रेजेंटेशन नहीं होगा तो हम कोई टैक्सेशन नहीं देंगे। और कॉन्स्टिट्यूशन की डिमांड 1892 में दादा भाई नौरोजी, जी के गोखले, लोकमान्य तिलक के द्वारा की गई एज अ सेल्फ गवर्नमेंट। अच्छा, फिरोज शाह मेहता और गोखले की बात करें तो ये गवर्नमेंट पॉलिसी की बात किया करते थे। बजट पे अब ये सारी बात तो हम पहले ही पढ़ चुके हैं, है ना। आगे देखते हैं फिर हम। अब देखिए क्वेश्चन हमारे पास है, बहुत अच्छी तरीके से समझना है। इस टाइप के क्वेश्चन जब भी आपको दिखे ना, सबसे पहले आप यहाँ से पढ़ना शुरू करें, क्योंकि अगर यहाँ से नहीं पढ़ा तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा। Match of the following, safety valve Lala Lajpat Rai पढ़ा है हमने, ठीक है। कॉन्स्पिरेसी थ्योरी, अब देखिए जी के गोखले, और light conducting theory RP Dutta, ये थोड़ा सा चेंज कर दिया इसने। आप कॉन्स्पिरेसी थ्योरी आपकी हो गई आरपी दत्ता और लाइट कंडक्टिंग थ्योरी हो गई आपके जी के गोखले। तो उसका मतलब ये हमारे इनमें से इनकरेक्ट कौन से हैं, दो, तो दो का मतलब हुआ only pair two. Clear cut है आराम से। तो ये आपको थोड़ा सा याद रखना है। आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हैं कि ये देखिए सेफ्टी जो है वो लाला की करनी चाहिए हमें, कॉन्स्पिरेसी मतलब षड्यंत्र के रूप में कौन संजय दत्त, संजय दत्त फंसे थे, इस तरीके से याद रख, मतलब मैंने याद करने का तरीका बताया आपको। चलिए अच्छा आगे देखते हैं फिर क्या है। अ, यहाँ पे थोड़ा सा मैंने लिख दिया है Gopal Krishna Gokhale propose lighting conducting theory suggest, वो क्या सजेस्ट कर रही थी, that INSC was an expression of the political conscience Indians aspiration to form a national entity representation their political and economic demands. Okay, अच्छा इसी तरीके से RP Dutta, the Congress was form under British viceroy to serve as a safety valve against the popular discontent, ये मैंने अभी आपको बताया था, कुछ इसमें ज्यादा कुछ दिया नहीं है, ठीक है। अच्छा सर सैयद अहमद खान, ये तो हमने थोड़ा सा पढ़ा था, जो यूनाइटेड इंडियन पैट्रियोटिक एसोसिएशन के अंतर्गत आते थे। अच्छा अब हम आ जाते हैं, ये हमारा 2023 का क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन देखें तो ये कहीं नहीं मिलेगा, रीजन है ये क्वेश्चन क्यों नहीं मिलेगा, इस रीजन का ना, इस क्वेश्चन का ना मिलने का सबसे बड़ा कारण था ये आपके सेंस में पूछा गया था। जैसे सात अगस्त is are declare as the national handloom day. अभी मोदी जी ने इस पे हैंडलूम डे पे बहुत ज्यादा अपने स्पीच दिए थे, इसलिए न्यूज में रहा था 2022 के something. It was in nineteen उन्नीस सौ पांच की बात है that the Swadeshi movement was launch on the same day. तो कुल मिला के देखिए सात अगस्त को आपका ये आ, क्या कहते हैं हैंडलूम, नेशनल हैंडलूम डे मनाया जाता है और उसी दिन सात अगस्त को ही आपका स्वदेशी मूवमेंट जो था वो लॉन्च हुआ था 1905 में। तो इसलिए एक सात की डेट है, ये कुछ है ही नहीं इसमें। तो इसका मतलब है both statement one and two are correct and statement two is a correct explanation of the statement one, कुछ है नहीं इसमें। अब ये क्वेश्चन आपको जज करने के लिए पूछा गया था कि आप इसको सॉल्व कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। चलिए आगे चलते हैं फिर हम। अब हम आ जाते हैं आगे। नेक्स्ट है हमारे पास नेशनल मूवमेंट, और नेशनल मूवमेंट एक्चुअली में किस तरीके से जो मिलिटेंट नेशनल था वो ग्रू हुआ, क्या कारण था, उसके बिहाइंड थोड़े से हम रीजन देखते हैं। जैसे हमारे पास है why why militant national grew, है ना। सो ये सारे क्वेश्चंस अब हम नेक्स्ट अपनी वीडियो में करेंगे। ओके, सो आज हम इस वीडियो को यहीं रोकते हैं। Thank you, thank you so much.